लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें कर दो अल्ट्रा चनल्स अल्ट्स के लिए। झाल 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 पाप नाशम नाम के तमिल नडु में बहुत सारे गाउं हैं ये सब पाप मिटाने वाली जगे हैं 31 जनवरी 1975 को पागल दिवाना नाम की फिल्म जब रिलीज हुई थी तब मेरी मा के पेट में दर्ध हुआ और उसे पता भी नहीं चला कि वो प्रसव पीड़ा है उसने मुझे थीटर में ही जनम दे दिया पगली कहीं की उसने जो पहाद किया वो उसने यही धो दिया तिरुने लवेले जिला पापनाशम और वो पाप मैं हूँ मेरा नाम सोयमबू है मैं अपने नाम की तरह हुँ इस जमीन पर खुद प्रकट हुआ जब मैं चार साल का था तब मेरी मा मुझे छोड़ कर चली गई मैं कभी स्कूल नहीं गया होटल में जूठा बरतन उठाता था मैंने जो भी पढ़ाई की वो सिर्फ फिल्मों के बारे में अपने चार चेजिंग था ना क्या शूपर था एक कार चेजिंग मतलब उस अभिनेता के चेहरे को बहुत जादा क्लोज में दिखाएगा तभी उसके चेहरे की घबराहाट को देखकर देखने वालों के चेहरे पर घबराहाट होगी ना आप इस पाप नाशा में बैठ कर क्या कर रहे हो भाई अगर आप फिल्म इंडस्ट्री में चले गया ना तो बहुत बड़े डारेक्टर बनोगे और फिर उसके बाद मेरी दुकान हडपना चाहता है क्या कलेक्शन उठा कर बैग में रख में चाय पी कर आता हूँ है कालिया अरे डेली का आइटम लेकर आप जल्दी कर जल्दी रुख यह भाई मेदू बड़ा और काली चाह ना लेकर आता हूँ इंडिया सरकार का बलातकार है मेरे भाई लगता है पेपर का नाम खराब कर देगा तो न्यूज को एक साथ ही पढ़ रहा है ओ भाई कालिया यह पेपर उड़ा कर साइडबे रख दे यार अभी डिजिटल न्यूज है इसी न्यूज को वो लोग कैसे बोलेंगे पता है पहले वड़ा खालो भीया क्या यार मैं बात कर रहा हूं न तो तो ऐसे बरताओ कर रहा है जैसे मैं अनपड़ हूं ऐसा कुछ नहीं भाई आपके बारे में इस पूरे गाउं को पता है किस बारे में वो अपने मेले के रशीद में अपना नाम चुम्म लिंगम लिखा था अक्रम भाई हाँ हफता वसूली वले खाकर चले गए क्या सुबह से चार-पांच केसा कर चले गए शेर अभी तक नहीं आया अभी तक इसकूल खत्म नहीं वाक्या उस परिमल का ये देखो उनके शिकाराएं है परिमल सर के लिए ही वेट कर रहे है शेर से मिलने खुद बक क्या है क्या बताओं मैं बताओं क्या ये पहाड के नीचे रहने वाले आदिवासी है हां इनकी एक अलाद है एक बठान से इन लोगों ने ब्याज पर पैसे लिए हैं वीज लगाने के और फसल को हाथी नश्ट कर गया अरे सही बात है हाथी के रास्ते में अगर तुम कर चला गया और कोन हो सकता है अपना शेर इनक्वाररी करने के लिए लिए स्टेशन ले कर गया चैने के वजा एंस बात करो बोलेंगे बोलेंगे मतलब इसके लिए कोट और कानून कोई नहीं रखता या देनेवालों का इस मामले से कोई लेना देना नहीं है साबित कर देंगे और परिमल कह देगा कि मैंने रशी नहीं है क्या गवाह है गवाह है अगर ऐसा बोलेंगे तो वो लोग उड़कर आ जाएंगे फिर ये लोग लापता हो जाएंगे इसी जगे पर चार लोग आके बैठ जाएंगे ABS Corpuses व्यक्ति किया चिका इस दुनिया में नीला जिस कोने में भी होगा उससे कोड में लेकर आना होगा देओ तिरिव मकला क्या एवियस कोपस का नाम सुना है क्या नाम सुन कर लगा मैंने किसी को उधारी दी है कौन है वो अपने चार्ल्स का भाई है क्या अरे बाई तब वेक्ति की याचिका नाम है जब कोई आदमी लापाता हो जाता है तो कोई भी कुई भी खून हो सकता है किसी ने अपरण कर दिया ऐसा शक हुआ तो इस याचिका को हम कोट में दायर कर सकते हैं फिर कोट पुलिस को और देगा कि वो जहां कहीं भी हो उसको पकड़ कर ले आओ जब हिरोई लोग गायव हो जाती है तो उसके माबाब दायर करते हैं वही है न सही कहा इसने भाई जरा इसकी नजर उतारो इसके हाथ पार तोड़कर बॉयलर में डाल देता हूं यह भी सही बात है आप दुनों एक काम करो सी किसी ने मेरे बच्चे को के डैप कर लिया ऐसा हमको शक है आप ऐसा केस करो कि मेरा बेटा बच्चा है वैसे केस करने की भी जरूरत नहीं है शंकर पांडे यह केस हाथ में ले रहे है अगर एक फोन करके पुलिस स्टेशन में बताओगे न तो थाना हिल जाएगा अरे आप आप शब्लोग यहां पर मत रहें पीछे के रास्ते से चले जाए यह पैसा रख लीजेए एकालिया समहाल कर लेजा जाहिए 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 कोई बुरा बुरी यहां पे आया थे क्या नहीं क्या रेका लिया आज का इस पेशल क्या इडली इस पेशल डोसा इस पेशल चुल्ला इस पेशल कोईला सब कुछ अब यहां चाहिए चाहिए अब बड़ा रहा है पुराना अभी चटान की तरह खड़ा है क्या बोला मेरा पुराना हिसाब निकाल के दो अभी जितना भी होगा अभी चुकता कर दूंगा अभी हिसाब कर देखी क्या सब्सक्राइब चार जार अट्सों पचास अभी जो एडली ओर्डर किये न वह उसमें नहीं है वह टोपी में जो बिस्केट डाले न वह उसको मिला करें अच्छा पुराना हिसाब कर देता हूं फिर कोई समस्या नहीं होगी हमारे बीच पूरा सारा हिसाब आज ही सेटल कर देता हूं 4880 ही नहीं राउंड फीगर 5000 ले ले क्या बोलता है चलो अच्छा अपने कमीशन में कट कर दूँगा कैसा कमीशन हाँ इलेक्शन कमीशन हाँ भी न भाई है अब दोरो बात करना है न देखो इस पुलिस स्टेशन को यहां के जमीदा ने करीब 100 साल पहले बनवाया था अब उससे तोड़कर वो पुरी जो खाली जमीन पढ़ी है ना वहां पर एक नया पुलिस स्टेशन बनवाने वाले तब पता है छे महीने तक कांट्रेक्टर मिस्त्री कडिया वाले ड्राइवर सभी लोग यहीं आ करके चाय कॉफी बगर पिएंगे और उन सब लोगों को मैं ही इधर भेजने वाला हूं अगर एक दिन का एक हजार का भी धन्दा हुआ ना तो छे महीने में पॉने दो लाग का होता है अब उसमें से धाई परसेंट कमिशन मुझे दे दो क्या हो चाचा इसको बोलते हैं पुलीस बाई के काते में टार रूप है अरे ये कौन है बाई मेरा कमिशन का पैसा काटकर बाकी का दे दो तो मैं चला जाओंगा ए तेरा कौन सा कमिशन क्या भाई या भूल गए क्या कल मैंने जो केबल पर पिक्चर लगाई थी वह एकदम बक्वास थी इसलिए सारे लोग बोर हो तू और तेरे पावलर की बदबू देख दू में एक दिन तुझे भी मा मेरे पैर पर चोट लगी तो इस मामा ने मुझे बचाया क्या भाई फिल्म देखकर कैसे रो रहे हो आप जारे भाई बहन के ऐसी फिल्म देखकर कोई रोए भी नहीं रह सकता है क्या चोटे मुझवला हिटलर भी ऐसी फिल्म देखकर रोता था क्या हिटलर ने भी इस फिल्म को देखा है चुप आप तो इस पीन पे इस हीरो को देखते ही रोना शुरू कर देते हो भाई नाग तो साफ करो मेरा मजाक उड़ा रहा है क्या चोट लगने पर जैसे लोग छट पटाते हैं वैसे ही डांस तुम्हें पसंद है ना बेवकूप पुरानी फिल्मों में जो नराच गाने होते थे थे रहो फिर से चालू मत हो जाना आपका मूँ एक फॉर्टी सेवन है फोन आ रहा है कंप्ले किनलीन होती है यह ant s हां ह्थीखंग ना ठीकर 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 उटए और अपना तेहसीलदार संकरप्रसाद मिड़्स उसके घर के सामने का केबल आम्प्रिफायर रिपेयर करना है हमने उन और था पर सो बदल कर देंगे-ह इस पेर पार्ट्स मिलने हीं चाहिए अरे वो बहुत बूड़ा है उठकर चल भी नहीं सकता रात में हम लोग जो बोल्ड पिक्चर लगाते हैं ना उसे देखकर उसका ब्लेड प्रेशर और शुगर नॉर्मल रहता है इसलिए वो तड़प रहा है भाई उसकी बीवी कुछ नहीं बोलती है क्या आप भी कमाल करते हो बाई उसकी पत्नी को दिखाई नहीं देता पता सुबह आकर वो मुझसे क्या बोली बोलती है मेरा पती इतना अच्छा रात बर योगा आसन वाली फिल्म में देखता है मैं बहुत खुश हूँ है एक बज़ूर क होने की वज़र से किसानों का बहुत ही बुरा हाल है आए देखते हैं मैं देखते हैं क्या कहना है तेरी मा कहा है पीछे होगी पापा हां पढाय चलोगी यह परिक्षा है क्या हां पापा साइन्स टेस्ट है ठीक से गणित लिखना पापा क्याई सायन्स है पापा है गणित नहीं आता क्या क्या पापा हूं untuk ईदर गर्मागरम प्ढ़ाई हो रही है और अधर गर्मा इदली बन रहा है जाओ जाका नहाओ कर नहां अलो और श्णा दुरा नहीं क्या थिए तो क्या करोगी तुम लोग। अच्छा दिन में कोई चोड आता है क्या। जाओ। इस जमाने के चोडों के बारे में तुम नहीं जानती हो। एक फिल्म में इसी तरह का सीन था। उसका पती होगा। आपको भाशा समझ में नहीं आती ना इसलिए चोड समझ लिए। सारी भा आपकवाद बड़ा रोमियों समझते हैं कि तुम्हारे लिए तो मैं ही रोमियों हूँ और कौन हो सकता है जाकर ना कर आए ना इस वक्त रोमाइंस कर रहे हैं जाओ ना लो जाओ ना लो वहाँ बेटी साइन्स पढ़ रही है और यह मुझे केमेस्ट्री पढ़ने नहीं दे रही है जा रहा हूँ अरे लाइट ओन करो अब बालों को ऐसा आगे क्यों घुमा रहे हैं पापा यह ओड़ फैशन है क्रेन के हुक की तरह है हेई तुझे पता नहीं मैं ऐसे 30 साल से गोल बना रहा हूँ यह शिवा जी का स्टाइल है वो खुद ऐसे नहीं रखते अरे उनकी मौत हो चुकी है जब जिन्दा थे तब गोल बनाते थे सबका अपना अपना स्टाइल होता है उसे कोई नहीं चेंज कर सकता पापा पापा पीछे अपना हिसाब किताब लिखना पीले कवर की थैली में पैसे रखना यह सब कभी नहीं बदलने वाला अरे मैं डेली चार जगे वसूली के लिए जाता हूँ पाउडर नहीं लगाऊंगा तो बदबू आएगी ना अरे यह तो बदबू से बदबू मिटाने की बात कर लंडन से लड़का लाना होगा पापा इस तरफ इस तरफ इस तरफ बहुत अच्छी कुछ पो आ रही है सुना तुमने आपका हैस्टाइल भी अच्छा है मेरी प्यारी बच्ची हो गया तुम दोनों का प्यार चलो बैट कर खाना खालो रोज स्कूल के ले लेट हो जाती ह सेल फोन लेना चाहिए पापा इतने बड़े फोन को लाइन नहीं मिलती है तो छोटे फोन को कैसे मिलेगी ये सब काम आसान हो जाए ना इसलिए हमने 1 सेल फोन देख कर रखा है, यस, सेकेंड हेंड ही न, इस घर में सिर्फ मैं और बच्चे ही तो फर्स्ट हैं, हम तीनों घर में पूरा दिन अकेले रहते हैं, लेकिन हमारी कोई चिंता नहीं है, पता नहीं हो आफिस में बैट कर कौन सी अनाफ शना फिल्में देख रहते हैं, सुनो, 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 मेरी मा, ठीक है, मैं हथियार नीचे डाल देता हूँ, बिना शर्त के मैं खुद को सरेंडर करता हूँ, अब खुश? हाँ, ठीक है, जानू, रहत में तुमने फोन क्यों किया था? बस तेनकाशी जाना चाहते हैं, क्या कहा तेनकाशी? ए तू हसमत, व सुपर, पांच हजार का चुना लगा दिया ना, तुम लोगों ने, अरे ऐसे मामले में तुम सब एक कैसे हो जाते हो, जो होरते घर में काम करती हैं न, उनकी भी हजार उखाइश होती हैं, और एक हम है, घर में ही पड़ी रहती हैं, खुद तो सुबह खुशी से निकल जा सकते हैं, आप हमें लेकर जाएंगे या नहीं ये बताइए बस, अरे, सब लोग मिलकर गड़ा खोद दिया न, अब यहां गड़ा खोदने की क्या जरूरत है, तुम्हारे घर में जो चीजे बची हैं न, वो इस गड़े में डाल देंगे तो वो खाद बन जाएगा, कमपो लेकिन आप ले ये काम करने की क्या जरूरत है, क्यों कि तुम्हारे हाथों में छाले पढ़ जाएंगे न, वो तो ठीक है, लेकिन किसी को पैसे देंगे तो वो कर देगा, अरे, सौ रुपे में कौन आएगा, तीन सो से नीचे कोई फावड़े को हाथ तक नहीं लगाएग अब इस जोंक के बारे में तुम क्या जानती हो, तो क्या चाहते हो तुम, मैं क्या देनरा तुम्हारी तरह इसी के बारे में सोचती रहूं, तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो क्या, ये जोंक क्या होता है, पता है, किसानों का दोस्त होता है, बच्पन में जब मैं मसली खाने को सिर्फ बर्गर खाना चीज बर्गर ठीक से अखबार तो पढ़ नहीं सकते और इस तरह की बड़ी-बड़ी बाते करते हैं अगर कुद्रत का दिया दिमाग हो न तो कुछ भी पढ़ने के जरूरत नहीं है आसपास में जो भी चल रहा है अगर हम उस पर नज़ा रख और अब मुझे प्रवचन दे रहे हैं आ सही कहा मैं प्रवचन दूँगा और उस पहाड के ऊपर चड़कर प्रवचन करूँगा मैं सिर्फ चौथी तक पढ़ा हूँ मा भी नहीं है बाप भी नहीं है और ना ही कोई रिष्टेदार है यह जो कुछ भी तुम देख रही हो चेंज नहीं हुआ है आपका बहुत सारे काम करने मुझे कुछ और बोलता हूं सुनकर तो जाओ शेर प्रवचन करो शेर शेर प्रवचन थोड़ा जल्दी यह लिवरो टाइम कम है तो यहां के कर रहा है हां भाई क्या हो रहा हुआ कोई लाश है क्या नहीं भाई यहां पर नया पुली स्टेशन बनने वाला है जल्दी यहां पर बड़ी बिल्डिंग खड़ी हो जाएगी थंडी अवा खाने के लिए तो लॉक अप में सोएगा क्या तुझे क्या लगता वहां तुझे चैन की नीन आएगी यह तुझे कलेक्शन के लिए भेजा था ना मैं तो कलेक्शन के लिए गया था भाई लेकिन वह जो आदमी खड़ा है ना कौन वह ट भाई मेरी कुछ समझ में नहीं आया अरे तुझे तो पता है ना मैं अनपड हूँ और ऑफिस में टेबल है उसका मालिक में तो क्या वह अनपड टेबल समझ में आया कसाई की दुकान में पकरे का तमाशा देख रहा जा कर अपना काम करूं अरे भाई आये साब कैसे हैं अरे इनका नाम मणी शंकर है नए कॉंट्रक्टर है इनका नाम स्वेंबू है तमाम काम करते हैं केबल टीवी चिट फंड लेंड ब्रोकर कमाल क्या आद्मी आद्मी एक काम नहीं तो दूसरा तो रहता है वह बिल्डिंग देख रहे हो ना वह बिल्डिंग इनका ही है अरे आप चुप रहो भाई नीचे जो दुकान है वह अपनी ही है मतलब आपको भी बड़ा आद्मी बोल सकते हैं भाई भी दिखने में कुछ कम नहीं लग रहे हैं किसी भी चीज़ की जरूरत पड़े तो मारवाड़ी की दुकान से उठा कर ल बस ऐसे ही चल रही है जिन्दगी अरे भाई भाई भावी बोल रही है कि आप रात में खाना खाओगे या उसमें पानी डाल दूँ है चुपकर बाई परिवार नियंद्रन का नया तरीका ढूंड लिया अपने हमारे भाई के लिए सिनेमा है ना भूबदकर यह क्या बोल लड़किया जिस टीवी पर मॉडलिंग करती है वो फेमस है और उसमें हर लड़की का नाम या सब को बता है बाहर के लोगों के सामने क्यों बैज़त कर रहे हो यह सब को बताना चाहिए वरना यह हमें गवार समझेंगे अगर बताएंगे तो यह लोगे रखीन कर लेंगे क है तू चल मेरे धंदे की वाट लगा रहा है ऐसा कुछ नहीं है भाई है कि है कि है सुन क्या हुआ भाई सर में बहुत दर्द है घर जाकर आराम करता है खाने पर तो पानी डाल दिया होगा सरदर्द में वैसा खाना अच्छा होता है भाई वह गाना खतम हो गया क्या एक नमबर का मुसीबत है यह अरे मैंने तो चावल में पानी डाल दिया मैं क्या खाना खाने आया हूं आज क्या सीन था नहने का सीन था या बेडरूम वाला सीन रेप सीन हां चलो चलो अरे बच्ची जाग जाएंगे ना खुश्बू अच्छी है ने क्या अभी सुम्र में इस सुम्र में नहीं तो फिर कि सुम्र में जवानों मैं जवान हूं यही बोल रहे हैं सभी लोग क्या बोल रहें सुरट सिक्स्टीन क्या हम्र यही तो क्या रहे हैं सभी लोग सवेग्ची आनल मुझे आपसे कुछ बात करनी है मुझे पता है तुम क्या कहने वाली हो तुम्हें लड़का चाहिए यही ना क्य सबंगowanie क्याम tmar के गर में अब तुम्हें एक मेरे जैसा चा वो जीप, उसमें दर्वाजा भी नहीं है, यह जगे बहुत अच्छी है, जीप, वो मैं नहीं कह रही हूँ, उस जीप को बेचकर नएक कार खरीते है, दर्वाजा वाली, इतनी देर से तुम यही बोलना चाहती थी, क्या, क्या हो, कहा जा रहे हूँ, तुम लोग क्या, यह स किसी और को देखो अरे नहीं नहीं मेरा मतलब वह बिल्कुल नहीं था ऐसे वक्त पर मांगोगी तो भी मेरा आजी नहीं होंगा अपने आपको कैसे कंट्रोल करना मुझे अच्छी तरह पता है मुश्किल है लेकिन फिर भी मैं कंट्रोल कर लूँगा मेरा नाम स्वयम्वू है यह यात रखना कर वह यह यज़िए बद बूह रहे है क्या तो आने दो ना कार सेकेंड हेंड चलेगी क्या अच्छा ठीक है ठीक है फर्स्ट हेंड फर्स्ट हेंड नई कार खरीते हैं कुछा प्रे प्रेंड मेंस अरे पाप अपका बाई माने चाई था कि आप नहीं आएंगे आने के लिए मजबूर हो कियू कल रात को मैं बताती हुं हम कार खरीदने वाले धरवाजो भाली कार टो वो बुक करने एक के लिए ठीक है पापा सूपर पापा अरुटी नहीं पापा साबन के डिपबे जैसे लगीगा हम लोग औरी खरीदे हैं ठीक है औरी ऑफर आने तो फिर हम खरीद लेंगे औरी कार है चलती है तो आवाज भी नहीं आथी ऐसा क्या रोट के आदमी को सुनाई नहीं देगा और एक्सिडेंट हो जाएगा उसके लिए हॉन है ना पापा अच्छा उस गाड़ी कीमत मारूती से कम है क्या पापा वो पचास लाग की है मैंने उस नेचर क्लब के बारे में बताया था ना उस सबके हमें क्या जरूरत है स्कूल में पढ़ने ही जाती हो ना पापा देखो ना पापा क्या है वो पापा हमारे स्कूल में नेचर क्लब है उस क्लब की तरफ से हमें ट्रिप पर लेकर जा रहे हैं वहां जाकर पेड़ प पौधों के बारे में नोट्स बनाओ पापा ए रानी एक बात समझ लो किया शिक्षा सिर्फ लिखना पढ़ना नहीं होता है हमारे आसपास के पेड़ पौधों को अगर हम नहीं समझ पाएंगे तो भला देश को कैसे समझेंगे देश के बारे में समझना है ना पहले इसकी फ यह बताओ कि फिर उसे पढ़कर क्या फाइदा यह बहुत ओवर हो रहा है हाँ पापा इसा है क्या अच्छा बताओ कितने दिनों का कैम्प है दो दिनों का एक दिन के लिए जाओगे तो कुछ डिसकाउंट है कोई ओफर ठीक है मेरी और के यह रही ह하ालो कि इसे खाओ वह सब खा लिया है मैंने कुछ भी बरबाद नहीं करना चाहिए यह तेरे पापा बोल रहे है इसमें गलत क्या है पापा दे रहे ना अब तुझा स्कूल मैंने कब πολ었다 दे रहा है अब कह दियाONEY के दिया बस हो गया बाए पापा म अब जा रही हूं मतलब तुम मना करुए हो क्या आप भी ना इंव्हाइजcken के साभने इसी बाते राट में से अर्थ वो सब है और वो छोटे बच्चे है आप ऐसा सोचते है लेकिन बच्चेों को सारी बाते समझ में आती है मुझे इनकी उम्र भी कुछ पता नहीं चलता था अब ये भी आपका पता चलता है क्यां? नहीं पता है अरे इसकी क्या जरूरत है? वहाँ पहले से चार-पाज पड़े में हैं अरे अभी बच्चे आयें तो कुछ तो देना पड़ेगा न गीले कपड़े से इसे ढख देंगे तो इसकी आवाज नहीं आएगी चुपचा आप रहेगी ब्रोकर स्वामी को यहां मैंने बुलाया है आप गुरु आर को आएंगे तो सारी बातें कर लेते हैं किसके लिए? घर पुराना हो चुका है अब इसकी क्या जरूरत है? इस घर को सोच रहाँ की इस घर को बेच कर आदा पैसा बेटी और बेटी के नाम पर जमा कर दू यह सकी क्या जरूरत है पापा? तंगराज ने कुछ मांगा है क्या? उसकी हिम्मत है क्या ऐसा कहने के लिए? फिर बेच क्यों रहे? दामाज जी जब रानी की शादी आपसे हुई थी जैसी स्थिती उस समय थी आज भी है करजे से अभी तक उबर नहीं पाया? हाँ पापा मैं एक व्यापारी हूँ किसी भी अच्छी चीज को पैसे दे कर खरीदना चाहिए पैसे भी पास में हो और चीज भी ऐसा नहीं करना चाहिए मैं अनाथ था आपके घर पर मज़दूरी करता था नहीं पापा पहले आप मेरी बात सुनिए आपकी बेटी से शादी करने के बाद ही आज मैं चार लोगों के सामने इजज़त से जी रहा हूँ ऐसी बाते मत किजिए मैं आपका कर्जदा नहीं पूरी नहीं हुई पूरी बात सुनिए मैं आपका दामाद नहीं बलकि आपका बेटा मुर्गी दीजे ठीक है अपना खयाल रखना मा ठीक है बेटी संभल कर जाना और पहुंचते ही फोन करना जाओ जाकर गाड़ी में बेटा इन्हें देखो आ गए राज जी के भविष्य है इसे पकड़ है क्या जीजा आपका भाएं अभी आया लगता है कुछ दूबले हो गया है नहीं तो पापा का पेट तो बढ़ता ही जा रहा है अरे ये नादान बच्ची है तू इधर देख वैसे पाटी का काम कैसा चल रहा है 2024 में अपनी सरकार होगी जीजा कनफर्म किसने कनफर्म किया जोतिश ने मशूर जोतिश है कोचुनी नाम ही कुछ अलग लग लग रहा है पापा वो बहुत पहुचे हुए एक बार मिलियेगा न तो फिर आपको समझ में आएगा ये हाथ में क्या है रसीद की बुख है अच्छा तो हम लोग निकलते हैं अरे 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 अज़ दिदी ऐसे ही मजा कर रही है मैं आपके सामने रसीद दिखाऊंगा क्या आपके बारे में पुरा गाउं जानता है नारियल चिनवाली पार्टी को पूरे पांच रुपे डोनेशन दिये थे आपने ये बात पूरे तेन काशी को पता है अरे वो कूफर के पास काम धंदा नहीं है कुछ भी बोलते रहते अच्छा ये सच में रशीद नहीं है प्रचार के लिए जी जा जी डरिया मत लड़ेंगे लड़ेंगे आगनी दम तक लड़ेंगे उमीद के साथ लड़ेंगे ये क्या बोल आप मसबूर छाए इसमें सारी बाते लिखी है आच्छा वो जो खादान वाला है तेरी पार्टी का है न वो पहले था अभी पार्टी बदल दिया है तो फिर अब बहुत जल्द हम उस खादान को बंद करवा देंगे है वो बाल बच्चे वाला है ये बात उसको पार्टी बदलने के पहले सोचनी चाहिए थी फिर उसकी बीवी बच्चे क्या करेंगे जी जा जी खादान में एक बहुत बड़ा कुवा है उसमें उन्हें डूबने के लिए बोलेगा ये उनकी मरजी है हम उस कुवे में मचली ब बस है क्या हुआ सद्गुरू क्या हुआ उनको स्वामी भरत नंद तेन काशी आ रहे हैं कितनी बार आप से कहा है कि तिरुन वेली जाकर उनसे मिलकर आते हैं अभी वो खोद यहां पर आ रहे हैं पुरे परिवार के साथ जाकर उनसे मिलता है न किस लिए लिखा है वहां वो बहुत बड़ा हवन करने वाले हैं पूरे परिवार के साथ बैठ कर प्रारतना को सुनेंगे तो परिवार को सुख और शाथी नहीं करते हैं सारा सो रूपे लेकर गई थी क्या-क्या देखकर आई चूहा इतना बड़ा चूहा पापा जंगल में ऐसे भाग रहा था मैं और प्रिया चिलाने लगी में रैट करके चिला रहे थी और वो माउस कहकर वो कंप्यूटर पढ़ रही है ना तो सामने आ करदन में दर दो रहा है अरे बेटी हमारे हां चूहे डांडिया खेल रहे हैं और तू उन्हें देखने के लिए पैसे खर्श करके गई सिर्फ इतना ही नहीं पापा सुबह सुबह नेचर वाच और नाइट में एंटर्टेन्मेंट प्रोग्राम भी था मैंने भी एक गाना गाया पापा सबने ताल एक जच का लड़का उसने बहुत अच्छा मैजिक किया फिर एक आई जी का बेटा था बिल्कुल ठक था ठक मतलब मतलब लफंगा था जब देखो लड़कियों के पीछे जाकर फोटो खीच रहा था कौन फोटो तीरा खीचा गया तूम हो अरे वहां से छुपकर क्यों सु क्या मा कुछ भी बक्ति रहती हो तुम ऐसा कुछ नहीं होता है मा देखिए अरे देख तो रहा हूं मैं तू तो अच्छी तरह जानती है कि किसी भी बात को आधा धूरा समझना ही इसकी अकलमंदी है मैं तो दस्वी पास हूं और आपने तो कलेक्टर की पढ़ाई की है ना जब देखो मुझे बच्चों के समने नीचा दिखाते रहते हैं एई दस्वी एई थग पता है तुम्हें थग का मतलब क्या होता है थग का मतलब आवारा होता है ना ओहो आप भी ना पापा एई अरे बदमाश थग मतलब मैं हूं बेस्मेंट सही नहीं है भाई इसलिए पानी अपने आप उपर आ रहा है थोड़ा उचे करके बनाना पड़ेगा पहाड़ देख रहे हो इसलिए बारिश यादा होती है ठेक करने के लिए सोच तो रहा हूं लेकिन मेरे पास बहुत काम है यहां टाइम नहीं दे सकता वाई उस काम के साथ साथ यह काम भी कर देता हूं अपने पुली स्टेशन के फ्लोरिंग काम सो मौर से शुरू होने वाला है उसके खतम होते ही से कर दूगा सही है करके दे दोगे तो तुम्हें सिमेंट रखने के लिए गोदाम मिल जाएगा औ यहां भाई तेन कश्टी से गाड़ी आ रही है समान उसमें लेकर आ जाएंगे ठीक है ना ठीक है देख लीजिए चल कर एक एक कप चाहिकी तो और से बंद करने करें करें को कॉंट्रक्टर सार आप मुझे माफ कर दीजिए अन्जाने में छोटी छोटी गलतियां हो गई हो इसनाइब नहीं तो मरने के बाद आत्मा तो भटकती रहेगी ना हमेशा कोई बात नहीं है तो अपने आप को समझता है एसाई को बोलेगा क्या उखाड़ेगा वह मेरा साबजी जो भी हो शांती से बात की थिए दूसरे के कहेंपे अगर नाचेगा ना नाचने के लिए प सुने सोने के दुकान अगवान की सारी दक्षणा परिमल के लिए उधर क्या देख रहा है एसाई मेरा कुछ नहीं कर पाएगा तुझ समझ के रहना हाँ भाई सुरेश तर अच्छे इंसान है एसाई भले पारिवारिक आदमी है इनकी तेरह से छीन कर नहीं खाते हैं हाँ साही का मैं छीन करी खाता हूं तुझे क्यों खुजली हो रही है मिटाओ क्या मिटाओ तेरह पास पैसे हैं इसलिए इतना उचल रहा है इंतजार कर तुझे भी देख लूंगा एक दिन किसी दिन टाइम निकाल कर देख लेना मैं इधर हूं एकदम शांती से जा रहा है कुछ बोला नहीं बहरा हो गया है क्या भाई देदे के थग्याओ भाई वो मेरा पैसा है अपने उपर वालों क्या हिसाब दूगा इसलिए मैंने ऐसा हिसाब को बोल दिया अरे छोड़ो भाई उस चोर की बाते सुनकर तुम जादा परेशान मत हो वह कुछ नहीं कर पाएगा कुछ भी हो लेकिन वह पुलिस वाला है लेकिन ये उस बैमान को पता नहीं न पुलिस को देखकर हम क्रिमिनल है क्या जो इमांदार होता है वह सिर्भगवान से डरता है हमने आज तक ना तो कोई गलती की और ना आगे करेंगे हाँ प्लीज पीज दीदी मीना मीना कटी है हाँ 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 हम नेचर केम्प में मिले थे हाँ गोंगल की वजह से मैं तुम्हें पहचान नहीं पाई तुम यह कैसे अगर मैं सच कहूं तो सिर्फ तुमसे मिलने के लिए आया हूँ मा मा बहुख लगिया मा रूजा बेटीव दो मिनट रूख ज्ल्दी कारें हाँ नहीं रूख सकती क्या मा कहां रहां कै सामान दीदी लेग करार्या है मुझव बहुत भूग लगिया आञा भी अरे डूबाशी मत कर बिटाः रूख तो सामान निकाल ले तो देख यह है ए दीदी कहा रह गई अब तक नहीं आई पिछे से आ रही थे हैसा का ना महेश मामा की घर तेक हम लोग साथ ही आये थे फिर मैं बाग कर अंदर आ गई मारेगी कह रही थी बढ़िया ही मारने वाली ठीक है जा तु जल्दी जाकर अपना होंवग पुरा कर ले शिल्पा मा बाजार से लाया हुआ सारा समान तो रूम में है शिल्पा शिल्पा उसे कैसे सनागेगा मा कान में हैंडफोन्स लगाए होंगे ना शिल्पा क्या है मा अंदर क्या करें ये तू अब ही आ रही हूँ थोड़ी दिर के लिदे में डर ही गई थी वे फकर होकर गाना संते रहती है एक डरने की जरूरत नहीं है इसे कोई और नहीं देखने वाला है प्रामिस मैं तेरे सामने डिलेट कर दूंगा ठीक है ना लेकिन मैं ऐसा तभी करूँगा जब तू मेरा कहना मानेगी तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है अकेले में बात करनी है रात को ग्यारा बचे तेरे घर की पीछे जो बगीजा मैं वहाँ पर मिलने आऊंगा किसी को भी बिना बता है चुपचाप चलिया ना नहीं बरून है मैं नहीं होंगा अरे ये क्या तु भी बच्चों की तरह रो रही है मैं तुझे डिस्टरब करने नहीं हाया हूँ अगर मैं चाहता तो इन्टरनेट पर डाल देता DOC को दिखा देता मगर मैं ने ऐसा खुछ भी किया लान क्यों किया क्यों क्योंकि मैं तुझे बहुत लाइक करता हूँ मैं नहीं आउगी प्लीज मैं नहीं आउगी प्लीज ये इंटरनेट पे वाइरल हो गया ना तो तेरी लाइफ का क्या होगा तेरा बाप सर नहीं उठा पाएगा समझी फिर उसके बाद मुझे दोश मत देना पापा ए देख तू डर मत मुझे मालूम है कि तू पकाएगी तू आएगी ना देख मैं तेरा वहां पर ये इंतिजार करूंगा प्लीज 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 तो फिक्स रहा रात के ग्यारा बजे तेरे घर के पीछे चलता हूँ मैं बाई यह क्या इतनी जल्दी सो गई पढ़ाएं नहीं कि सर में दर्द हो रहा है तो और क्या होगा हर वक्त कान में एईरफोन लगाकर तेज आवज में गाना सुनती रहती है कितनी बार वना किया है पर सुनती ही नहीं कोई दवाई तूं कि यहां नहीं मां सौँगी तो ठीक हो ठीक है सोजा कि खाली पेट नहीं सोना चाहिए बेटी कुछ तो खाले ना डाल चावली से ही आड़ भी बच गए है ठीक है बहुत तेस बारिश हो रही है लाइट जाने वाली है तु अपना मूध हो रहे है बारिश के पानी से जब भी देखो बेवकूफ हो जैसी पाते करता है छत्री कहा है अरे वो मही है ठीक है तो उसे लेकर तु घर निकल जा अरे वो मही है तु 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 क्यों बुला ऐसे बहुत बड़ी गल्टी किये तु ने तु ना एक नंबर की बेवकूफ है अब तु देखना सुनों बिटा तु मेरे बेटी जैसे हो हमने बड़े प्यार से हमारा छोटा सा छोटा सा घर बनाए है तुम इसे इस तरह से बर्बाद मत करो घर आवाद होगा या फिर बर्बाद यह तुम्हारे हाथ हो मैं जरा यह वीडियो देखो अगरे चुपचाप मान जाती तो मामला यहीं खत्म हो जाता लेकिन तुमने बीच में आकर सब कुछ गरवड कर दिया अब यह वीडियो वाइराल होगा पूरी दुनिया इससे देखेगी नहीं नहीं ऐसा मत करना बिटा हम सब बर्बाद हो जाए मैं ऐसा नहीं करूँगा लेकिन मैंने जो मांगा है मुझे वुचाहिए तेरी पीठी एक रात के लिए किसी को कुछ पता नहीं चलेगा खाल उधेर दूंगी बद्तमीज कहीं के तो ठीक है सारी दुनिया को यह बद्तमीजी देखने दो बोलो कर दू वाइरल हां देखो जाए पिट्टी के सिंद्ध करफात करेगा यह पिट्टा अधेरे पहर पड़ती हूं पहरवानी करके हमें माप कर दो बेटा मैं तुम्हारे हाँ चुट्ट इसा कुछ मत करना चोड़ दो हमें इसा कुछ मत करो चोड़ दो हमें ठीक मैं उसे छोड़ दूँगा लेकिन उसके बदले मुझे तू चाहिए चिक क्या है कौन बेवकूफ किचर का पैडले कर अंदर आया है है रानी है रानी पापा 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 अरे अरे क्या हुआ बच्चों क्या हुआ अरे बोलो ने क्या हुआ पापा पूछ रहे हैं बताओ लेकिन उसके बदले मुझे तू चाहिए है किसी को कुछ पता नहीं चलेगा और मैं इसे डिलीट कर दूँगा बहुत ही क्लियर वीडियो है यह अप्लोड करूं कि नहीं जल्दी बता मुझे नहीं हुआ हुआ है हुआ है शिल्प शिल्प हुआ कि वह जाखå मैंने फोन को मारत अगलती से सेट पर लग गया आजम वसक्त पर ये वोे सिक यह नहीं लगेगा औसे बारिश में नैटवक बिल्कुल ही होता मां आपके इप इतने मेरас दो कर दो जुट सर्थ। झाल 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 कि अज़ जाए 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 झाल झाल अब हम लोग क्या करेंगे पता नहीं मेरे हाथ पेर काप रहें दफना थे वक्त मेरे अंदर हिम्मत कहां से आई पता नहीं हमने कुछ गलत तो नहीं किया ना और हम कर भी क्या सकते थे मुझे तो बहुत डर लग रहा है अगर पुलीस को बता देती तो अच्छा रहता ना क्या जो मरा है वो आई जी का बेटा है अगर ये बात उन्हें पता चल गई तो हमारा पूरा परिवार बरबाद हो जाएगा हमारे लिए हमारी बेटी की जिन्दगी जरूरी है मुझसे टेंशन परदाश नहीं हो रहा है लगता है मर जाओंगी एच्छे देखो हम हीमत से काम लेना होगा अब मेरी बात सुरू हमने कभी किसी का बुरा नहीं किया किसी का कुछ नहीं बीगाड़ा हम पर मुसीबत नहीं आ सकती है करले वह से अब बुम कि सबाइट जके अच्छां़ आपत्व जबतेशो नेम इस जिए दिद्गम्ट्णि गिल ख़ Hartright और हमभेला नहीं लोतक्व अनका उसकी आपत्पास कहां है कहां जाकर परकुर अफौन में और भी कुछ ऐगा ख्या कुछ भी चला जा मा को भी साथ लेकर आ मामा चलो मा चलो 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 तुम कहां खड़ी थी और वो लड़का कहां गिरा यह सब ठीक से याद करके बताओ मैं वहां पर तुम वहां खड़ी थी क्या वो लड़का वहां गिरा थी क्या अरे सर पर मारा था लेकिन यहां खून की एक बूंद भी नहीं है लगता हो उसे अंदुरूनी चोट लगी थी ठीक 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 चिंता बत करो यह भी हमारे अच्छे किए लिए क्योंकि खून को छुपाना बहुत मुश्किल होता है उसका कपड़ा धागा फीता सर के बाल कुछ भी नहीं रहने चाहिए उस प्लास्टिक एठीक उठा यह सब उठा कर उसमे ठाल दे उस लड़के की कोई भी चीज यहां पर नहीं होनी चाहिए सब कुछ अच्छी तरह साफ करना है इदर इदर वहां वहां देखो वह वह भी पापा से रुख जाए वह दूसरा सेलफोन की जगे पर डियक्टिवेट हुआ वह लड़की जिस कॉलेज में पढ़ती थी ना वहां से चार किलोमेटर साउथ देशा में आज कल पुलिस सेलफोन के जरीए के उस्ट को पकड़ती है सेलफोन और रखेंगे तो मुसीवत में पड़ जाएंगे कोई भी अभी MP दिलीट ट्राई मत करो मेरे सारे फोन टेप हो रहे हैं एक सिम एक राउटर में कनेक्ट हो जाएगा तो हम उसे पकड़ सकते ठीक है यह सब एस्टेडी बहुत सु हो रहा था कैसे आप मुझे बताइए सेलफोन के जरीए पुलिस एक्क्यूस को पकड़ लेती है अगर हमने फोन ओन गया थो हम पकड़े जाएंगे कि उसके फोन के सिगनल से पता चलता है कि शहर से आठ किरमटर दूर उसके फोन की लोकेशन लोकेट हुई है यह का रहा से साइबर क्राइम केसे को ट्रैक करने में यह हमारी वदद करता है से अब एक कपड़ा लेकर इस जेगे को अच्छी तरह से पोस्ते ना और जब तक मैं वापस नहीं आओ तब तक घर से कोई बाहर नहीं जाएगा मैं दर्वाजे पर ताला लगा देता है बाहर से कोई भी देखे तो लगना चाहिए घर में कोई नहीं है मैं कुछ पूछू अरे कोई बात नहीं पूछ सकती हो पूछो की तब ही तो पता चलेगा देखो पहले मुझे उस गाड़ी के बारे में पता लगाना होगा गाड़ी को ठिकाने लगाना है ना जल्दी आजाना आजाऊंगा अब लोग अके लिए कैसे रहेंगे की सुचकरी डर रह रहा है यह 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 तिरुपती बाला जी की बीभूती लगा लो मैं कुछ भी करके रात तक लोट आऊंगा मैं फोन नहीं करूंगा किसी और का फोन आएगा तो उठाना मत समझ गई बिल्कुल ही उठाना और क्या बेटी पापा पुलीस मुझे पकड़कर जेल में डाल देगी क्या पापा मुझे डर लग रहा है अरे तु यह कैसी बाते कर रहे हैं हां तु और जेल में ऐसा हो सकता है तेरे पापा है ना जब तक मैं जिन्दा हूं मैं तुझे कुछ भी नहीं होने दूँगा यह वादा करता हूं अब रो मत आज करें लेजें क्या यह पैसे वह तो पता है लेकिन काफी नहीं है यह क्या है सर्य तो हजार रुपई है ना वो तो ठीक है लेकिन पासपर्ट लेने वाला आदमी घर में होगा तब लेकिन वह नहीं है ना इस इसलिए रेट ज्यादा होगा चल हजार रुपय और निकाल तो हजार रुपय बहुत ज्यादा है सर लड़का फॉरें जाकर कमाने वाला है ना हम कहां कमाएंगे आरे यह आए आट आ अगा शक्राइब है दो अग्यादा को तो अबस्वैम हुई है ना वहां क्या कर रहे इसका खरपास बाइए सर वह इस रास्टे से भी जा सकता रहे क्या है ना वो मटन मच्छी जादा खाता है इसी लिए मैं उसके टच में नहीं रहता हूँ प्रभाकर यह नहीं उसी टाइम पर ठीक 12 मुझे शुरू हो जाएगा कोरिया वाले बहुत पंक्चुल होते हैं अब जाएगे ठीक है थैंक्स अब यह कॉलिंग इस विश्टाफ राइड नाव प्राइड आड़ आड़ कहां चला गया तुम्हारा बेटा कबसे कॉल कर रहा हूं हमेशा स्विच आफ रहता है आप एक घंटे में 30 बार फोन करते हैं इसलिए फोन स्विच आफ करके रखता है मैंने कितनी बार कहा है आपसे उसके पीछे पढ़के उसे टौचर मत कीजिए वह एक जवान लड़का है थोड़ा फ्रीडम देना चाहिए वरना यह सब तो घरेगा ही साही कह रही हो लेकिन फ्रीडम की भी लिमिट होती है और वरुन तो यह लिमिट कपकी क्रॉस कर चुका है एक लड़के को विगड़ने के लिए उसके पास सब कुछ है कार सेल फोन इंट्रनेट डेबिट का हर महीने वो कितना खर्चा करता है पता है तुम्हें पूरे 58,000 पिछले महीने यह उसने कुछ कप्टे खरीदे थे शूस भी खरीदा था मुझे बिल दिखाया था उसने अब क्या चाहते हैं आप मैंने भी उसके रूम में वो बिल्स देखे थे चार डिजाइनर शर्ट और आपकी सोच पर ही मुझे खुसा आता है उसके पीछे ही बढ़ गए है प्राइवेसी अरे ऐसी क्या प्राइवेसी है जो अपने माबाप को भी नहीं पता होनी चाहिए अरे प्राइवेसी की जरुवत उने होती है जो गलत करते हैं इमानदार को क्या प्राइवेसी तुम्ह झाल झाल स्वामी भरतनन तेन काशी आ रहे हैं लिखा है वहाँ वो बहुत बड़ा हवन करने वाले हैं ए गाड़ी आगे बड़ा ए गाड़ी आगे वो बड़ा आगे बाड़ा ए जाड़ाँ वो बड़ाँ वो बड़ाँ लिखा हैं ए जाड़ाँ वो बड़ाँ क्या चाहिए सर एक मोबाइल सेकेंड हेंड चलेगा एक हजार तक का यह देखिए कितने रुपए नौसर रुपए बैटरी फूल चार्ज है न हाँ है यह सीम इसमें डाल कर दोगी क्या नो सर आपसलूटली नॉट आज शाम को मैं दिल्ली जा रही हूं अहां दो दिन की मीटिंग है थांक यू सर भाई इसमें से आवाज नहीं आए इसके लिए क्या करना चाहिए कर्मक्राव अर्ड़ी कर्फों अर्ड़ी कि आदान में बहुत बड़ा कुणा है कि आद करना बहुत makes कि आद मुपन मुपन का किल आद मार् spaced Спасибо प्रश जस्ट है भी रहन श्रेम प्रीज टोर्णा किया प्राइभन। हैं तो प्रएम जास प्राइब को तुज करते हैं हैं तो व्रेद प्राइब है झाल झाल अग्वावाजब झाल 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 अरे भाई सुभा से तुम कहां चले गए थे पहले तो तभी ऐसा नहीं किया अस तक कलेक्शन कैसा हुआ कलेक्शन ज्यादा नहीं हुआ उपर से ये बारिश हो रही है और टीवी में फिल्म भी ठीक से नहीं आ रही है पूरा दिन ऐसे गुजरा मेरा तुम समाल लेना कहां जा रहे हो भाई एक पूजा में जा रहा हूँ पूजा में अरे जा रहा हूँ न एक तरफ घरवाले जित कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये सवाल किये जा रहा है बाई आज क्या हो गया है आपको क्या उस दरवाजी से आए इस दरवाजी से वापस जा अरे यारब ये मेरी दुकान है मुझे किस रास्ते से जाना है नहीं पता क्या दो दिन में वापस आ जाओंगा हिसाब से कर कुछ उल्टा सेधा किया न तो जान से मार दूगा समझ गये ये जान तो आपकी है भाई अच्छा भाई अब क्या हुआ बाहर बारिश हो रही है न यह रखाए रानी रानी मैं वो पापा पापा कहां चले गए थे इतनी दिर तो पापा अब कि इतना डर रही थे कहा था न जल्दी आना पापा अब हमें अकिला छोड़कर कहीं मत जाएगा पापा ठीक है बेटा ठीक है नहीं जाओंगो अब रोव मत पापा आपने उस कार क्या किया कौन सी कार वरून लेकर रहां था लेकिन आज से यहां एक ही रूल होगा तुम लोगों को क्या पता है वो मैं बताऊंगा तुम्हें बस उतना ही याद रखना है मैं जो बोलू तुम्हें बस उतना ही बोलना है समझ गई समझ गई समझ गई कपड़ा लेकर तॉलिया लेकर आना सर पूछना है आपको थोड़ी सी भी टेंशन नहीं हो रही है क्या किस बात की टेंशन हमने एक लड़के को कौन लड़का। ऐसा कोई लड़का यहां नहीं आया था और नहीं हमने किसी को देखा हमें कुछ नहीं पता है लेकिन वरुन कौन है वो बैठो बैट जाओ तू ऐसे किसी भी ल आज के बाद ये याद रहना हो हमें टेंशन और डर कर नहीं रहना है अगर रहेंगे तो फंस जाएंगे आज मेरी समझ में आया जब मैं आफिस में गया आफिस के अंदर घुसते ही वो दुरही पुसता है क्या भाई आब बहुत बदले-बदले नजार आ रहे हैं उस नादान को मेरे चाल ढाल में अंतर समझ में आ गया तो औरों को बताने के जरूरत है क्या इसलिए जो हो गया सो हो गया सब कुछ भूल कर पहले की तरह सब के साथ हसते-खेलते वे रहना है अब सब लोग तैयार हो जाओ कल एक ट्रिप में जाएंगे कहां? तेनकाशी क्यो? अब हम लोग दो दिन यहां पर नहीं रहेंगे और अगर कोई पूछेगा तो बोल देंगे सत्संग में गयत है कौन सा सत्संग? स्वारा आज़ा टिकत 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 , क्या वहिए ? वह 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 आज़िए अच्छे यह बताओ बस नहीं खरीदे क्या कहां खरीदेंगे केरला में चल रही थी कम वहां में मिल ले थी तो खरीड लिया कहीं दूर जा रहे हो क्या नहीं यहीं तेन काशी सत्संग में वह वर्धानन स्वामी जी है ना घर वालों की इच्छा थी किसी लिए अरे यह क्या पैसे दे रहे आप अरे अपनी ही गाड़ी है आराम से बेखें हम चाद होगे लेलो भाई है तिक टिक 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 है हुआ है कि अ कि अधिर रानी कितनी बार समझा तुम है उधर क्यों देख रही हो सब कुछ बोलना होगा हम भुला नहीं पा रहे हम क्या करें बहुत डर लग रहा है भुलना ही पड़ेगा तुम लोग अगर इसी तरह टरती रही न तो पक्का हमें पुलिस पकाड़ लेगी मेरी बात मानकर अगर तुम लोग मेरा साथ दोगे तभी हम उसी बस सकते हैं है सुनू एक बात याद रहा आज से हम लोग जो भी सामान खरी देंगे उसका बिल लेकर पर रखेंगे फल सबसी दूद जो भी हो समझ गई ना अगर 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 करेंग में तो साइबर से करेंग है कर दो कर दो कर दो कर दो दो झाल झाल मैडम उस सेल्फ़न सिगनल से पता चलता है वो तेना कशी से सिधा तुडु कूडी, चेन नई, विशाखा पतनम, मुबर के रास्ते मुंबई गिया है माले गाउं में उसके मुबाइल का लास्ट सिगनल मिलता है और वो एक इंडस्ट्रियल एरिया है वहीं आज पास उसका फोन स्विच आफ हुआ है मुमबाई में तो उसके कुछ फ्रेंद्स हैं वो विशाखा पतनम क्यों गया होगा? शायद अपने दोस्तों के साथ सेर करने गया होगा मैडम झाल झाल वِّंडस्ट्सक प्राव हलो? मुर हो उक होगा? कार का पता किसे चला बच्छी पकड़ने वाने लड़कों को मिली बहुत दिन हो गया है यस मैडम लगता है लगबख दो तीन हफते हो गया है एक्सक्यूज इस तालाब के अधर लिया है इस गाओं के गोता खुरों ने पूरा तालाब अच्छी तरह चान लिया है अंदर खुछ नहीं है सर आप चिंता मत किजिए मिस्टर सुरिंद्र रागर मेडम मीडिया वाले यहां बिल्कुल नहीं आने चाहिए ये एक सीक्रट रहना चाहिए यस मैम प्लीज ड्रैप इट अप मेडम वरुन के सिर्फ उन से आखरी कॉल कहां पर किया गया था हमने पता लगा लिया है इस केस की तहकीकात को हमारे स्ट्रीट से बाहर ले जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है वरुन ने जिससे आखरी बार बात की वो किसका नंबर है पता लगाई है यस मैडम मेडम आपने जो अकाउंट डंबर दिया है उसमें से आखरी विड्रॉल अगस्त दो तारिक सुबत दस बजे तेनकाशी जक्सन के एटियम से हुआ है मेडम कितना निकाला था बीस अजार साथ बीस साथ इतने रूपे यों कि उससे क्या जरूरत थी मेडम मुझे एक शक है दो तारिकों जो मॉबाइल आउट ओफ रेंज हुआ है उसका आईम याई नमबर तीन तारिकों जो मॉबाइल रेंज में या उसक वो इतनी जल्दी नया मॉबाइल नहीं खरीदेगा गीता हमारा बेटा मुसीबत में है हाँ आ गये तुम क्या है ये भाई ये तो पंचायत का रसीद है ना कब भरने के लिए बोला था सर क्यों खुजा रहा है जू भर गया है क्या तीन हफता हो गया है ये वरुन परभाकर है आई जी गीता परभाकर का एक लौता बेटा ये लड़का मिसिंग है इस महिने के दो तारिकों इस गाउं में आया है उसका सेलफोन का रिकॉर्ड है वो जिस मारूती कार में आता उ सिक्स्थ्री वन्टू यही कार खादान के तलाब में मिली है चलता हूं भाई हैं सघ्री निकाव इतना पैसा मेरे पास नहीं है सर शां को कौर्टर मांने के लिए रहता है चलतों बश्य पर तो यहीं है कि लक्षमी लक्षमी होती है चोटी हो है विटे चल चल जात तो झाले लोकदम का है ज़ट से के साय की कि लोपकर ये पूछ पकड़ कर घूम रहा हूं मैं क्या किस है कि खादान में जो तलाब है ना उसमें एक पीली मारूती कार मिली है कौन सा तलाब कौन सा तलाब बताया इधर का तलाब नहीं जचा तेन काशी रोड में एलन जी कुमपम के पास उदर अरुणधती कालोनी है ना उसी के पास उसके लिए इदर आकर क्यों पूछ ताज कर रहे हो उस कार के बारे में किसी को अगर ठीक से जानकारी हो तो उसी के बारे में पूछ ताज करने के लिए आईजी आफिस से फोन आया था अब उपर वाला तो भगवान है ना अब वो जो बोलेगा चुप चाप हाँ हाँ करना ही पड़ेगा अब चाचा पुलिस की नौकरी ऐसी होती है मैय और श्रवन सर इन चार्ज है ठेक है आता हूँ ए परिमल बाल तू काम मत कर यह कोई मजाक नहीं है तू स्वयम्भू से नफरत करता है यहां सब जानते अगर तू इसमें कोई खेल खेलना चाता है न तो तू फंस सकता है देखिए मैं जूट क्यों बोलूँगा स्वयम्भू जब कार लेकर जा रहा था मैंने अपनी आखों से देखा था बताया आपको अभी कार की बात कर रहा था तो उसके चेरे पर शिकन थी अरे यह क्या नहीं अधर पाल लिए अब देनी का मन क्या रख लो उधारी खाने वाले सभी का मन ऐसा हो जाए आ रहा है वो कितना डर है उसके चेरे पर इस केस से उसका कोई ना कोई लिंक जरूर है देख ले ना अगर उसके अंदर डर होगा ना तो पलट के जरूर देखेगा कि देखा है कि ए शरवन बोलिए सर उस्वेंबू और आई जी के बेटे का क्या संबन्द है कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर उन दोनों में 36 का अंकड़ा है इस बात का फायदा परिमल उठाना चाहता है किसी और को देखा होगा उसे ही स्वेंबू बताकर कंफ्यूज कर र आई जी की मामले में जूट बोले का हश्र क्या होगा जानता है वो सर यह देखिए तीन तारिक रवीवार सुबह ठीक साथ बजे वेनु गुपाल के घर गया था उसके बेटे ने जो पासपोर्ट अपलाई की थी उसी के वेरिफिकेशन का विजिट था मेरा उस समय मैंने स चनिवार को अगस्त दो तारीख हम कहां थे तेनकाशी में सत्संग गए थी वापस कब आए अगले दिन रवीवार को कब शाम को अच्छा सत्संग कहां था तेनकाशी में मैं यह सब क्यों पूछ रहे हैं मतलब पुलिस आने वाली है क्या ज़रूर आएगी लेकिन वो कब आएगी बता नहीं सकते हैं वैसे वो जितना लेट आएगी उतना अच्छा है उस लड़के का क्या हुआ किसी को कुछ पता नहीं है और किसी के पास कोई सबूत नहीं है लेकिन वो हमसे सच उगलवाकर सबूत बनाना चाहते हैं जैसा फिल्मों में होता है ना बिल्कुल वैसा ही हमें डराएंगे धम काएंगे कभी एकदम प्यार से बात करेंगे हो सकता है मुझे और तुम्हारी मा को मारे भी वो लेकिन जब कोई सबूत में मिलेगा तो हमें छोड़ देंगे इसलिए चाहे जो भी हो वो कुछ भी कर ले हम लोगों को अपना जवाब नहीं बदलना है समझ गई विश्वास कर सकता हो ना पापा फ़ली साब को मारे की क्या तो उसके बारे में सोच रही क्या जब तो घल्पी करती है तो मा मारती है न उसी तरह है डर लग रहा है पापा क्यों नहीं बोलो डर लग रहा है अब पापा है न फिर क्यों डरी हो तरो मत जाकर सोजा जाओ सोजा सुनिए शनिवार को हम यहां नहीं थे ये विश्वास के साथ हम सबको यकीन दिला पाएंगे क्या केबल ओफिस में पता है सुलिमान भाई के होटल में सबको पता है सबने देखा होगा हाँ जरूर पता होगा फिर जूट कैसे बोल पाएंगे एक छोटी सी बात पर उमीद रखकर हमें जो जरूरी नहीं होता है हम उस बात को एकदम से याद नहीं रखते हैं बस उसके बारे में सिर्फ अंदाजा लगाते हैं वैसे ही देखते हैं हमारे सामने दो ही रास्ते हैं सब कुछ उन्हें सच सच बताकर हम अपने आपको सरेंडर कर दें क्या हाँ कह रही है फिर क्या होगा पता है तुम्हें अपनी बच्ची के बारे में पेपर टीवी में निउस बदा कर हम सब बरबाद हो जाएंगा लगी मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है होजिन तुमने जिसको देखा था वो सवेंभू था क्या अब आप ऐसे पोछेंगे तो मैं कैसे बताऊंगा कि वो सवेंभू है हुеч घ्रम सब्सेंगा तो तुमने बोला कि वो ए सवेंभू ही था वो जिस कार में गया था यही कार थी क्या कार का कलर पीला था यह तो बोल सकता हूं मैं लेकिन यह वही कार यह नहीं बोल सकता है तू कोई भी बात विश्वास के साथ बोल सकता है क्या तूने देखा था क्या नंबर नहीं देखा लेकिन पीले कलर की मारूति कार थी इतना पत प्वेसला हम करेंगे किया है से अभी आया है जी अभी आयजी ऑफिस से आया है पिछले महिने आयजी सहाब का लडगा नेचर क्लप टूर के लिए गया था उस टूर में जो बच्चे आय थे उसमें से एक लड़की हमारे गाउं की भी है उसका नाम है शिलपा के बल टीबी व आप क्या बोलते हो आप आप और कुछ जाने की ज़रुवात नहीं है सर उसे उठा कर इतना मारेंगे कि सारा सच उगल देखा भो बस आप अपनी पर्मीशन तो दीजिए ए परिमाल यह मैटर बाहर निया आना चाहिए समझा यह ले न्यूप्लियर कंटेंट मैंडम यह मैं जो बुदती तो इस नहीं है शिल्पा शीए आप प्रिंचिपल अगर हम मुझे खोलेंगे तभी सच बाहर आएगा एक ही बात बार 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 बोलने से ये सोसाइटी समुदाय यकीन करती है फिर बचपन से क्यों मुझे सच बोलने के लिए सिखाया है ऐसा मत पूछो मुझसे देखो मेरा सच मेरा परिवार है इसे बचाने के लिए मैं नहीं जानती है ऐसा मत बोलना क्योंकि उन लोगोंने पहले से पता लगा लिया होगा कि तू उस लड़के को जानती है अभी सिर्फ हमें ये बोलना है कि वो लड़का इधर आया ही नहीं बस इस बात को गाट पागें वो लोग चाहे जितना भी घुमा फिर आकर पूछे त नहीं जानती हूं सर इसका नाम वरुन है कैसे जानती हो पिछले महीने स्कुल की तरफ से नेचर क्लब की ट्रिप पर गए थे तब ही लड़का वहां पर आया था तुम्हारा फ्रेंड है क्या नहीं नहीं फ्रेंड है बस हाइबाय था इतना ही इसके बारे में और कुछ जा लेकिन उसका नाम तुम्हें बराबर याद है सर इसकी वज़े से कैंप में काफी समस्या हुई थी समस्या कैसी समस्या यह लड़कियों की फोटो खीच रहा था सर तिरुने विलिस से एक बहुत बड़े वकिल की बेटी आई थी उस लड़की की फोटो खिचने की वज़े स वहां काफी हंगामा हुआ था तब टीचर ने आकर इसे डाटा था बहुत बैट बॉय था सूद उसके बाद तुमने उसे कहां देखा नहीं सूद अब देखा था बोला किस ने बोला वरुन ने हाँ बैटी वो जूट बोल रहा है सूद इस महीने दो तारीक को तुमारे घर म CAT आता आिभाया था क्या से लोग क्या इंट्य हम थे नहीं को है रेक्ति आपने गरीट बताया असकुआ पताया की दोतारिक शनी वार को समंझ üzer Aww से डिन तो हम लोग थे ही नहीं सब्णे मुद कहां दे मंदिर में शलूखनी FM कौन कौन गया था पापा मा चोटी बहन और मैं हम सब गये थे फिर वापस कब आ है अगले दिन शाम को ही वापस आये थे और आते समय बहुत तेज बारिश थी अभी बारिश के बारे में तुमसे किस ने पूछा दो दिन तक सत्संग चल रहा था गया नहीं सर सत्संग एक ही दिन था अगले दिन एक होटल में रुक कर ऐसे हमने एक फिल्म देखी थी सर कौन से फिल्म अंजान आखिर प्रॉब्लम क्या है सर ये लड़का वरुन मिसिंग है इस महने के दो तारीक को ये पाप नाशाम आया इस गाओं में वो सिर्फ इसी लड़की को जानता थे इसलिए वो इस लड़की से मिलने आया था उसी के लिए एक छोटी सिंग को आई ये नहीं सर मैंने उसे कैम के बाद नहीं देखा ओके थैंक्यू ये वेलकम सर ओके ये में गो टू ये ग्लास्रूम थैंक्यू मैम आप सवेंबू के वाइफ है ना हाँ सर आपका नाम रानी नमस्ते सर इस समय तो घर पर कभी नहीं आता था आपने स्कूल में जाकर पूस्ताज की प्रिंस्पल मैडम नहीं बताया तो इसने डर के मारे मुझे फोन किया मैं पुली स्टेशन गया तो पता चला आप इधर आ जल्दी से आ गया ताकि आप लोगों से नहीं मुलाकात हो जाए आप बाहर क्यों खड़े आए नहीं घर के अंदर चलते हैं इस फोटो में जो लड़का है उसे देखा है क्या नहीं सर बेन जी आपने और ये कार ये तो मारूती है नहीं मैंने इस गाड़ी को नहीं देखी नहीं सर सोयमबो हम खुल कर बात करते हैं अरे हाँ साहब मैं भी तो यही चाहता हूँ इस फोटो में जो लड़का है वो वरुन प्रभाकर है आई जी गीता प्रभाकर का इकलौता बेटा 25 दिनों से लापता है कुछ दिन पहले वो नेचर कलब में गया था उसी दोरान आपकी बेटी शिल्पा से उसकी पहचान होई थी उसने जो पीले कलर का कार दिखाया वो इस तरफ आई थी उस कार को हमने ढून लिया है वो कार खादान के पास जो तलाब है उससे हमारे आद्मियों ने निकाल ली है हमारे यहां आने की दो वज़े है पहली वो वरुण आपकी बेटी को जानता है और दूसरी हमारा कॉंस्टेबल परिमल आपको उस कार में जाते हुए देखा है अपने थाने के एरिये में वेडू गोपाल के घर मैं पासपोर्ट वेरिफिकेशन के लिए गया था उस वक्त तुम्हें उस कार में जाते हुए मैंने अपनी आखों से देखा था इसका क्या मतलब है यानि वो दड़का इधार आया था लेकिन उस दिन अगस दो तारिक को हम लोग गाउं में थी ही नी तेन काशिय सत्संग में गय थे और अगले दिन अगस तीन तारिक को शाम को घर वापस लोटे थे हो हो काफी है फिर इतना काफी है अब तो ठीक है ना सेर ए अपनी ये मुस्कुराट तू अपने पास ही रख वो दड़का जिस डेट को यहां आया ना तो मैंने बताया और ना ही ऐसा ही सरन है जब वो कार तुम लेकर के जा रहे थे वो डेट भी मैंने नहीं बताई तो फिर तुमारी बीवी को वो डेट कैसे पता चली क्या सोयमबो इस हंसी के पीछे क्या मजाख है उसने जो सवाल पूछा है जवाब दोस्का अरे साहब कैसी बात करते हो मैं पुलिस वालों का मजाख क्यों उड़ाओंगा अभी भी इसकी समझ में नहीं आ रहा है कि यहां क्या हो रहा है इसलिए यह हक्का बक्का होकर खड़िये मैंने आपसे पहले ही कहा था कि साहब आप स्कूल गए थे इसकूल का नाम खराब होगा इस बात के चिंता प्रिंस्पल को थी इसलिए उन्होंने यहां फोन किया आपने जो सवाल वहां किया वही सवाल प्रिंस्पल ने इस से किया तभी हम लोगों को इस तारीक वगएरे के बारे में पता चला चलो हाँ, अगस्त दो तारीक को उसने आपको गाड़ी ले जाते हुए देखा था उसका जवाब नहीं दिया आपने इसका भी जवाब मुझे ही देना पड़ेगा साब क्यों अब परिमल साहब मुझे नाराज रहते हैं ये तो पूरे पाप नाशम को पता है मैं कुछ भी कहूंगा वो यकीन नहीं करेंगे परिमल को यकीन करने के लिए नहीं पूछ रहा हूं जवाब मुझे चाहिए हाँ तब तो मैं बताता हूं सर इतने यकीन से जब यह बोल रहे हैं कि इन्होंने मुझे देखा था तो इसका मतलब यह जान बुसकर जूट बोल रहे है अरे रुख जाए रुख जाए रुख साब ही तो हो सकता है कि इन्होंने मेरे जैसे किसी और को देखा होगा क्योंकि अगस्त दो तारिक को सुबह आठ बज़े से लेकर अगले दिन पांच बज़े तक हमारा पूरा परिवार तिनकाशी में था साब नई सर मैं यकीन से कह सकता हूँ वो यही था सर मैंने अपनी आखो से देखा था दो तारिक को यहां से जाने से लेकर वहाँ से यहां वापस आने तक जो कुछ भी हुआ साब साब बताता हूँ सुभे पांच बजए, नहीं साड़े पांच नहीं, हाँ, पहली बस पकड़कर हम तेन काशी गये थे, फिर, आपके बास तो जीप है ना, आप कैसी बात कर रहे हैं, पिछली बार जब हम गये थे, तो जीप का ब्रेक डाउन हो गया था, और इसने मुझे बहुँ डाटा था, इसलिए हम लोग इसमर बस में गये थे, वहां से वापस आते वक बारिश हुई थी क्या, हाँ, बहुत तेज बारिश हुई थी, हम लोग भीग भी गये थे साब, अगले दिन दोनों बच्चों को हमने स्कूल भी नहीं भेजा था, दोनों बच्चे बहुत ठके वे थे, तबने सारे बिल जमा करके रखे है, कुछ न कुछ तो गरबर है, क्यों, बस टिकट को भी समाल कर रखने वाला, पहला आदमी देख रहा हूँ, साहब, मैं जब इस में मेरे पीठ पीछे लोग क्या बात करते हैं, अब अगर उनकी फिक्र करेंगे तो ऐसा घर बना सकते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, साहब, यह जगह कितने एकड़की होगी, पाँच एकड़की, ठीक है, आता हूँ, सुनिये, मैंने तारिक के बारे में बोलकर गडबड कर दी ना, अच्छा हूँ, आपने संभाल लिया, वरना वो लो यकीन ही नहीं करते हैं, उन लोगों के सबूत देखने के बाद तु जो कह रहा है, वो जूट है, नहीं सर, मैं दिल से कह रहा हूँ, सर, वो सच है, अहां, एकदम पक्का है, इतना पक्का होने का मतलब कुछ तो गडबड है, पकड़ के चार लगाएंगे सब उगल देगा सर, वो बहुत ही साधारन है, गलती करने वाला इतना साधान रह सकता है क्या, इसी लिए डाउट हो रहा है, सर, हम सब बेवजे परेशान हो रहा है, अभी तक हमने जो इंक्वाइरी की है, उसकी रिपोर्ट बनाकर आईजी ऑफिस में भेज़ देते हैं, आगे जो होगा वो लोग देख लेंगे, तुझे बोल रहा हो भी सही है, चलो, पापा, हमारी बात पर पुलिस से किन कर लेगी? पता नहीं, क्या वो वापस आएंगे पापा, ज़रूर आएंगे, उस आदमी का नाम क्या बता है, स्वयंभू निगम मेडम, क्या जम्बू? जम्बू नहीं मेडम, स्वयंभू निगम, पास में गाउं है न, वहां के भगवान का नाम है, ओ, मेरे बेटे की गाड़ी वर ही लेकर गया था, आपको पूरा यकीन है? नहीं मेडम, नंबर तो नहीं देखा, लेकिन पीली मारूती थी. वह खुद गाड़ी चला रहा था क्या? हाँ सर, उसे चला कर मैंने ले जाते हुए देखा था. पर उस बीच दो दिन तो वह गाओं में नहीं था, फिर वह अपने परिवार के साथ तेनकाशी कब गया था. वह सब जूट है, सर. लेकिन उसके पास इसका सुबूत है. उसके पास दो होटल की रशीद, कुछ बिल्स, और उसने बस का टिकट भी दिखाया, सर. वह सब ओरिजनल है या नहीं, यह देखना बाकी है, सर. अगर इनकी बातें सच हैं तो, क्या ना बता है आपने? सोयम बुलिंगम, मैडम. तो वह सब जूट है, वह सारे एविदेंस वेख हैं, और यह प्रूफ करने के लिए आधा दिन काफी होगा. आफ्टर ओल, गाहों के एक अनपड़ का देमाग कहां तक पहुँचेगा, ही ये बात हमें नहीं पता है क्या? देखते हैं. और अगर ये जूट बोल रहा था, देन वी आर वेस्टिंग अर टाइम. इसलिए उस परिवार को तुरंट यहां लेकरा, सारे एविडेंस यहां पर होने चाहिए. यस मेडम. प्रोटोकॉल वगेरे देखने की जरद नहीं है, आप अपना काम कीजिए, जो कुछ होगा, डिरेक्ली मुझसे बात कीजिए. ओके मेडम. इधर प्रोटोकॉल वेडेशने की जरद मेरे खोगेरे चाहिए. इधर प्रोटोटोड प्रोटोड ग्र्वार काम कीजिए. झाल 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 लेकिन यह सुनकर तुम लोग अपनी बात को बदलना मत नहीं हमारे पहुशनें से पहले ही शुरू हो चुका है आई चला क्या करम भाई क्या चल रहें यहां पर कुछ समझ में नहीं आ रहां यह लोग अंदर जाने नहीं दे रहें और गेट को अंदर से बंद कर रखा है अंदर तो हम आएंगे यह स्वेंबू को ने पता है तुम्हें अमारा दामाद है तुम्हें आप लोग जाए हो मेरा जाए हो इन लोग से जगड़ा करके जीट सकते हैं क्या फिर हम लोग होटेल में जाकर खाना खाने लगे कौन सा होटल नाम तो याद नहीं है क्या खाया था आपने बिर्यानी और आपके माबाब ने क्या खाया था सबने बिर्यानी खाई थी उन्होंने बोला कि उन्होंने फ्राइड रैस खाया आप कहा रहे हैं कि बिर्यानी खाया वो लोग शायद बूल गए होंगे हमने बिर्यानी खाय थी मुझे अच्छी तरह स किस ने बोला संप चिछ आया से कुछ भी नहीं है ऐसे कह रहे हैं लोग मिससरेश मटम आप मुझें अश्च कुछ भी नहीं है ऐसा ही कह रहा है मस्ट भी रूमर मैं इधर एक मीटिंग में हूँ, मैं आई काल इव बैक, थैंक्स, निउस रिपोर्टर चैनल से बुला रहा है, वरुन के लापता मामले में हम एक परिवार को ठाकर उन्हें, टॉर्चर कर रहा हैं ऐसी निउस चैनल में कही है, तॉस लिव इट, तेल में, मडम, हम जैसा अगर वो लोग सच बोल रहे हैं, तो यह पर्फेक्शन सही है, इनको गलत लगा होगा ना, नो प्रभागर, एक बात तो पक्की है, they know something about Warren, लेकिन वो लोग जो कह रहे हैं, वो डेफिनेटली मनघणंत कहानी है, बहुत ही शातर दिमाग से उसने यह पूरी कहानी बनाई है मैडम, जब हमें यह बात पता चल दे हैं, कि वो लोग जूट बोल रहे हैं, तो क्यों नो जूट बोलने वाली मशीन से इनका टेस्ट करवा लिया जाए, तो मैं पुलीस ने किसने भरती किया, लाइव डिटेक्टर टेस्ट करना इतना आसान है, उसके लिए हमें प्रॉप नहीं है, और अब ही हम यह जो यहाँ इंक्वाइरी कर रहे हैं, यह भी कानून के खिलाफ है, लेकिन उनकी इस कहानी को तोड़ना ज्यादा मुश्किल नहीं होगा, उनकी कहानी में जितने भी किरदार हैं, वो सब यहाँ आने चाहिए, यह मैडम, मैं ले क्याता हूँ, औ कोई, कोई चके तो जाता होगा ना, है ना मेडम, एक चाय की दुकान है, जहां वो रोज जाता है, वेरी गुड, उसके ऑफिस स्टाफ को, उस चाय वाले को, उस थीयटर वाले को, सब को यहाँ लेकर आओ, और इन लोगों को छोड़ दो, यह मैडम, और लोगों को बताने ही जवाब देते वक्त कहां से हिम्मत आ गई, है बगवान, चलो, किसी तरह से यह सब खत्म तो हुआ, है रानी, हम, हम, अभी कुछ भी खत्म नहीं हुआ है, हुआ वो वापस आएगे, हम, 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 कि वापस आएंगे हाएंगे क्यों जी जाजी क्या समस्या है आप मुझे बताइए आखिर कब तक आपका साथ दूंगा जो बताना था वो सब बता दिया इसके अलावा कुछ मत पूछे लेकिन मुझे आपकी मदद चाहिए कितना दिन पूछेंगे तो अठारा साल पहले जब मैं अपनी दुकान बना रहा था तब छपरा बनाने के लिए नारेल का पता उठा कर देने वाला कौन था वह अपना सोयमबू था यह बहुत अच्छा आदमी है हमेशा दो बार आते हैं सुबह एक वड़ा और चाय बस फिर कभी शाम को दो पराठा खा कर जाते हैं और अगर कभी रात में अफिस में ठहर ना हो तो फिर हम लोगों ने पूछा दो तारिक को वो आपकी दुकान पे कितनी बारा है सिर्फ इतना बताओ अगस्त महिने में दो तारिक को दो बार दुकान में आकर वड़ा और चाहे रुख जाईए अगस्त महिना मतलब इसी महिने में न हाँ भाई इस महिने की दो तारीकों वो गाउं में ही नहीं था तेन काशी के मंदिर में ससंग में गया था क्या कहा? ससंग मैडम पूरा परिवार एक साथ घुट्रों के बल बैठ कर आखे बंद करके जो हिंदू लोग नमाज करते हैं न बाई पहले तो कुछ और बताया था वो भूल गया था सर अभी तारीकी आदाई मुझे सवयम्भू ने ससंग के बारे में क्या बताया था? बहुत अच्छा बताया था वहाँ स्वामी जी ने बहुत अच्छा प्रवचन सुनाया था वो मेरी दुकान में आकर सब को बुला कर जैसे फिल्मों की कहानी सुनाते है न वैसा प्रवचन सुनाया कैसी कहानी? सब कुछ अच्छा है वही कहानी जो हो रहा है और जो होने वाला है जो आ रहा है और जो आने वाला है और ये सब के लिए स्वेम्भू सत्संग से वापस कब आया था अगले दिन टाइम क्या था टाइम बराबर याद नहीं आ रहा सर लेकिन भई या ओफिस नहीं आये थे जाने से पहले बता कर गए थे तुम इने जानते हो जानता हो मैडम हाल फिराल ये लोग तुम्हारी बस में कहीं गए थे क्या चार-पास दिन पहले ही गए थे नहीं उससे पहले इस महीने के शुरूआत में इस महीने की शुरूआत मतलब मुझे अगस्ट दो तारिक लग रही है कहा जाने की बात कर रहे थ कारेकरम का नाम सुखी परिवार था इन लोगों ने तुम्हारे लॉज में रूम बुक किया था क्या? हाँ सर मतलब ये तुम्हारे रेगूलर कस्टमर है? नई सर ए तुम्हारे लॉज में तो कई लोग आते जाते होंगे फिर तुमने इने कैसे याद रखा याद इसलिए है कि एक डबल रूम चाहिए डबल रूम साड़े 600 रुप है टेक्स एक्स्ट्रा पिसली बार जब हम आया थे तब कोई और था उन्होंने हमसे टेक्स नहीं मांगा था वह रोड़ा चलम रहा होगा भाई नाम तो पता नहीं लेकिन टेक्स नहीं मांगे थे वो किसी को बिल नहीं तो बिल किसको चाहिए सुनिए यह औरतों के रहने लायक जगे नहीं लग रही है क्यों यहां दिखेना हर्जे की बाटले होतले ही पड़े हुई है अरे क्या यह वो पानी का बाटल है भाई बहुत अच्छा रूम है तो ठीक है जाकर इन्हें दिखाओ ना हाई यह मेरे सा जाकर देख लो मेडम पूछ रही है जवाब देना मालिक जैसा कहते हैं वैसा ही करता हूं मैं बिल मागने वादे के लिए यह और नहीं मागने वादे के लिए यह इसकी सजा क्या है पता है इतने दिनों बाद भी तुमने इन्हें इतनी अच्छी तिरह से याद रखा है जी आँ अच्छे कस्टमर कोई कैसे भूल सकता है आपका होटल है क्या ऐसा क्यों पूछ रहे हो अरे यहां तो कमाल हो गया इतनी अच्छी बिर्यानी आशकल कहां मिलती है बिलकुल पुरे शहर में हमारी बिर्यानी बहुत फेमस है बाकी सब लोग बहुत ज़्यादा मसाला मिलाते हैं और हम कम मसाला मिलाते है भाई का नाम क्या है आरोगी शर्मा हाँ आरोगी शर्मा ने बहुत अच्छी सर्विस दिया वैसे आप कहां के रहने वाले हैं पाप नाशम कहीं हूँ केबल टीवी चलाता हूँ बेबी का नाम क्या है मेरा नाम मीना है बड़ा अच्छा नाम है तुमको पिरियानी पसंद आई बहुत अच्छी थी शॉपिंग की नहीं यहां एक सत्संग में आया था तेन काशे के मंदिर में स्वामी वर्धानंद का ना एक कस्टमर को याद रखा यह तो ठीक है लेकिन वो कब आया कितने तारीक को आया यह सब याद रखना कुछ ओवर नहीं है वैसे मैं तारीक तो याद नहीं रख पाता क्योंकि कस्टमर बिल देते हैं और चले जाते हैं लेकिन तारीफ करने वाले कस्टमर हमेशा याद रह जाते हैं इसलिए मुझे तेकर ना ज्यादो अगर वह जूट बोल रहा है तो यह लोग क्यों बोल रहे हैं इतने सारे लोग मिल गए जिन्होंने दो मुछे भी समझ में नहीं आ रहा है में ही सच परिमल जूत बोल रहा होगा सर मेरी दादी की आखरी सांस चल रही है उनके कसम ख़ाकर कीए था वहाँ आदमी को गाड़ी ले जाते हुए मैंने अपनी आखों से देखा था अगर आपको यह लगता है कि मैं जूर बोलना हूँ तो मुझे नौकरी से निकाल दीजिए उस स्वामी जी को कॉंट्रा किया था वो वहां का कारेकरम खत्म करके वरांट सी चले गया थे मैडम शैद कल आये होंगे मैडम आप जिनकी बात कर रही है वो मेरे ससंग में जरूर आये होंगे नहीं तो वो लोग कहानी अच्छी तरह से नहीं बता सकते और मैंने उस दिन वो कहानी में बताया था उसके बाद मैंने वो कहानी कहीं नहीं सुनाई जो लोग वहां आते हैं उनका नाम रेजिस्टर नहीं करते क्या हाँ करते हैं लेकिन लेट आने वालों को ऐसे ही बिठा देते हैं बड़ा और्गनाजिशन नहीं है न उस कहानी को कहीं और से सुनने के चांसेज हैं क्या जैसा मैंने कहा अगर वो सही बोल रहा है तो उसने सामने बैठ का सुना होगा पापा और मीना कहा है अंदर गया है यह फिल्म घिस गई है यह डिजिटल प्रजेक्टर है इससे बहुत अच्छे से फिम दिखा सकते हैं गाओं में मैं एक थेटर बनाने की सोच रहा हूं तो डिजिटल प्रजेक्टर खरीद लीजिए ऐसा क्या और क्या यह टेप रिकॉडर की तरह है और यह सीडी प्लेयर की तरह है अरे यह तो कभी प्रजेक्शन रूम में कोई नहीं आता है ना सर लेकिन इन लोगों ने पूरी फिल्म वहीं बैठ करके देखी थी सर और उसके पहले दिन मंदिर में कोई सुखी परिवार नाम से सत्संग था कुछ ऐसा मुझे अज़े तुच्छ जा जा गीता कुम वीत्मी हमार कुम बà परण गीता उसे खूछ नहीं आ हो का अature जोकी आए होगा हम उसे ढूंड लेंगे तुम ऐसे हिम्मत मत हारो हॉसला रखो गेट इट रिलाक्स मैं बात पूछूं अपनी इंक्वाइरी किसी और रास्ते पे जा रही है गया नहीं मुझे ऐसा नहीं लग रहा है अभी तक हम जिस पर शक कर रहे हैं उसके सपोर्ट में एक छोट असा भी सुबूत नहीं मिला है लेकिन वो लोग जो कह रहे हैं उसके फेवर में सारी बातें मिल रही है वही वही तो प्रॉब्लम है हमारे पहुंचने से पहले वो सब कुछ सट करके रखाता ऐसा लग रहा है मैं जो शक कर रही हूँ वो सबूत की वज़े से नहीं एक इनसान को देखकर पता चलता है कि जरूर वो कुछ चुपा रहा है और वही सबूत है और हर पुलीस वाले में ये खुबी होती है प्रभागर यहां के सारे सबूत स्वेम्भू के हित में है लेकिन लेकिन वो जू जब बोल रहा है और यहां कि आए और यहां को शायद इसलिए जज पुलीस वालों को अपने रिष्टेदारों के केस की इंक्वाइरिं करने की पहमिशन नहीं देते एक मां के मन में अपने बच्चे को गोने की बहन से कुल्चन में हो सकती है मैंने उसे एक साधारन इंसान समझ लिया था क्योंकि वो अनपड़ है सोचा था वो ज्यादा से ज्यादा क्या कर लेगा लेकिन यह किसी अनपड़कवार का दमाग नहीं है सोइंभू बहुत ही अच्छा इंसान है मैडम मैंने ये नहीं पूछा हम जे सोइंभू को जानते हैं वो अनपड़ गवार है लेकिन उसका दिमाग पढ़े लिखे इंसान से भी ज्यादा तेज है क्या ये बाद आपने नोटस की में से सुरेश वो इस गाउं में आनात आया था और मजदूरी करता था आज इस लेवल पर विजनेस कर रहा है कोई आम बात नहीं है मैडम बहुत सारा काम किया है उसने केवल टीवी वाला काम उसने खुद सीखा था मैडम बिना दहेज लिए बड़े घर की बेटी से शादी की भाशर में बात करता है उसे अंग्रेजी भी आती है और यह सब उसने सिने मा देखकर ही सिखा है सिने मा इस इंपर्टेंट लिंक अभी किसी और से पूछ ताच करना है तिकट किसने ने लिया तिकट लो चल्ले जल्ले तिकट लो तुम्हारी बस में एक दिन में हजारों लोग सफर करते हैं उनमें से तुमने सिर्फ एक परिवार को बराबर कैसे याद रखा मान लो कि वो किसी तरह याद थे भी लेकिन वो लोग क्यों गए कहा गए थे सब कोई बात है वो लोग अगस्त दो तारिक को सत्संग से लौट आये यह ठीक है ना वो लोग तीन तारिक को आपकी बस में यह कैसे और तो और पचीस दिन के बाद भी तुम इस बात को यतने यकीन के साथ कैसे बोल सकते हो बताओ मैडम को सर जी उन लोगों ने उस दिन हलो हलो मुझे भूल गया क्या अभी अगस्त दो तारिक को तेन काशी से सत्संग से लौटते समय आपकी बस में ही तो आये थे बेटी से भी आपने बात की थी आगस्त तीन तारिक के शाम को तीन अगस्त को हमने सुना स्वामी जी आ आए हैं तो हम लग चले आए अच्छा चलता हूं बड़ी खुशी हुई मिलके आप चलते हैं चलो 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 नमस्ट भाई परिवार को लेकर आएंगे तो खर्चा पिछली बार तो सत्संग था ना तिनकाशी मंदिर इसलिए सब साथ आए थे आपने भी सुना होगा वो अपने स्वामी वर्धानन वर्ड फेमस है यार और वो सुखी परिवार नाम का एक कारिकरम चलाते हैं अरे कैसी बात करते हैं अरे वो बहुत अच्छे स्वामी है उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया है तो फिर आप अपन इन तारिक को शॉपिंग और फिर सिनेमा और होटल के बिना कोई शॉपिंग होता है क्या फिर सीधा गाड़ी यहीं लेया है और आपको पता है उस दिन घर्चा बहुत हुआ परिवार वालों ने जिद करके 40 रुपे की सिर्फ सेप्टी पिन खरिद ली लेकिन भाई हम कर अब भी क्या सकते हैं और उन लोगों ने 40 रुपे के पिन खरिद ली अगर नमस्ते नमस्ते भाई अब बहुत दिनों बात दिखाई दिए बहुत दिन अरे इसी महिन अगस्ट दो तारिकों ससंग में जाकर अगले दिन तो हम लोग यहां आये थे अगर सही से कहा जाए तो अगस्ट तीन ना हाँ तीन तारिकों हम लोग यहां पर आये थे ऐसा है क्या इतनी जल्दी भूल गया आप खमाल के इंसान हो आप अरे ओ भाई सुनो मेरे भाई इस बार इजज़त से पैसे ले लेना आप चुप रहे है वहिया आप क्या बार बार आते हो एई इसी महिने के अगस्ट दो तारिकों तो आया था ना तुम्हारी बस में तेन काशी के लिए सत्संग के लिए तू हमें मुफ्त में लेकर गया था तो क्या हा अंगूठी ज़रा दिखाओ क्या भाई आप भी अरे जाओ जाकर काम करें आप क्या यह सब कर रहे हो जाओ यार अरे उसी ने तो बताया था मैडम अगस्त दो तारिख को सत्संग में जा रहा है और अगस्त तीन तारिख वापस आया और अगस्त चार तारिख सोंबार को तुझे पताया अगर नहीं बता अगस्त चार तारिख सोंबार को आज तारिख क्या है एकदम बिवकूफ है तो जा इसे भर कर आप फिर बात करते हैं भगवत गीता का जो सारांश है वो यही है हमारे आसपास जो हो रहा है हमारी समस्थ से बाहर है इसलिए उसकी फिक्र करनी की कोई जरूरत नहीं है सभी दुखों को भगवान पर छोड़ देना चाहिए हमें बस अपने कर्म ठीक से करना चाहिए सब कुछ ठीक होगा यही उसकाहानी का अर्थ है यह अच्छी कहारी है किस फिल्म की है अरे मैं तेन काशी की जिस ससंग में गया था उसी की कहानी बता रहा हूँ भूल गया है अरे आपको बताकर तो गया था अगस्डोटरीक शोष्णिवार को मैं ससंग में गया था अगस्डोटरीक ससंग में गचे है हाँ और मैं वही की कहानी बता रहा हूं हलो मैंने हिए उन्हें ब्लाया है कौन है सौमी वर्धनन मैडम बनारा साश्वरम से बात कर रहे हैं टेल मी स्वामी जी क्या? सीडी? बैसे देखकर एडवांस बुकिंग करने वाले लोगों को ऑफिस से बेजा दिया है उस्ताज करने के वाद पता चला है वो करने वालों के लिस्ट में उसका नाम नहीं है साथे आठ पजा होगा वो उनकी दोस्त हैं इसलिए टिकेट्स महीं नहीं अगस्त दो तारिकों सत्संग गया थे और अगले तीन तारिकों वापस लोट आए थे इस महीने की दो तारिकों सोयमू गाउं में नहीं था इसी महीने के अगस्ट दो तारीकों तुम्हें गया था तेन काशी सत्संग के लिए हाँ अगस्ट दो तारीकों तेन काशी गया था अगस्ट दो तारीक होगा शाय अरे अगस्त दो तारिक को तेन काशी सत्संग जाकर वापस लोटते समय आपकी बस में ही तो आया थे हम लोग तो आपके वापस बिलकुल वैसे ही बना दिया और सभी लोगों ने उसमें आक्टिंग की किसी फिल्म की तरहे उसने हर पॉइंट डीटेल के साथ क्रियेट किया फिल्म की स्पेशालिटी क्या है द्रिश्य फिल्म का कोई द्रिश्य जो आपके अंतर मन में एक छाप छोड़ सकता है इसलिए फिल्मों में जो देखते हैं उसे सच मानकर हम यकीन कर लेते हैं अगस्त दो को जो तीनकाशी जाने की बात उसने कही वो कालपनिक नहीं है अगर उसकी कलपना होती तो अब तक वो जरूर फास चुका होता क्योंकि वो सच में तीनकाशी गया था बस से जाना मंदिर में जाना लॉज में ठहरना होटेल में खाना और फिल्फिल्म देखना ये सब मतलब उन लोगोंने जो भी कहा उसमें सिर्फ तारीख जूटी है क्योंकि वो लोग वहाँ अगस्ट दो तारीख को नहीं गए शायद वो कोई अगली तारीख हो सकती है मैडम अगली तारीख मतलब सोमवार या मंगलवार यानि अगस्ट चार या फिर पांच मैडम हमारे पा या फिर बिल के जरीए वो हमारे साथ खेल खेल रहा है लेकिन सेकेंड अगुस्ट को लॉज के रजिस्टर में उसका नाम दर्ज है तीन तारीक को उसके पास सिनेमा और बस के टिकेट है वो तो नकली नहीं होंगे मैडम सर जो बोल रहे हैं वो भी इंपोर्टन पॉइंट है सोयमबू एक ऐसा इंसान है जो कभी स्कूल भी नहीं गया टीवी चलाने वाला एक साधरन सा इंसान माल लिया हमने उसे लेकिन उसने जो किया है वो मैं साफ साफ देख सकती हूँ तीन तारीक सुबह सोयमबू वरुन की कार लेकर तीन काशी गया उसने एक वेजिटरियन होटेल में खाने का पारसल लिया एक मुबाईल फोन लेकर उसमें वरुन का सिम कार डाल दिया उसे एक नैशनल परमिट गाड़ी में छपा दिया उसके बाद उस कार को तालाब में खरीदा गवर्मिन्ट बस पकड़कर चार टिकेट लेकर वो पापना शमाया कल सत्संग जा रहा हूँ ऐसा कहकर अपने असिस्टन को उसने याद दिलाया अगले दिन चार तारीक को अपने फ्रेंड की बस में पूरे परिवार के साथ तेनकाशी सत्संग में चला गया नौ बजे वो लोग मंदिर गए शाम तक वो लोग वहाँ पर रहे तब ही उसे स्वामी जी की सीडी के बारे में पता चला उसे किसी और के नाम पर बुख किया होगा फिर लॉज में अपने परिवार के साथ आया किसी तरह मैनेजर को बेवकूफ बना कर दो तारीक की लिस्ट लिया था उसी वेजिटेरियन होटेल से पार्सल मंगवाया होगा लॉज से चेक आउट करने के बाद बिल लिया और होटेल से बिर्यानी खाकर उस उनर से फ्रेंडशिप कर ली फिर थियेटर जाकर ऑपरेटर से मिला शाम को वापस लोटने के बाद उसी गवर्मन बस में बैट कर कंड़क्टर के साथ बातचीत करके उससे पहचान बना ली घर आने के बाद वर्दा नंदा स्वामी जी की सीडी को पूरे परिवार के साथ देखा पांच तारीक का जितना भी बिल था उसे उठा कर फेग दिया उसके बदले तीन तारीक को अकेले जाकर जो बिल कल जाल दी और उन सारे लोगों ने उसकी बातों में आकर हमें जूटी गवाही दे दी अभी हमारे पास एक छोटा सा एविलेंस भी नहीं है अगर कुछ है तो बस ये थियरी है गीता अगर तुम्हारी बात सच है तो वरुन कहां है वो उनसे मिलने क्यों गया था इसका जवाब तो वही दे सकते हैं उसका परिवार ही बता सकता है मिस्स सुरेश यस मडम पुलीस फोर्स को पागल बनाया है उसने अभी उससे शराफत से पेशाने का कोई मतलब नहीं है यह क्या गार रहे सुनिए चलो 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 अगार वार ले जा रहे हैं को समझ पर नहीं है जाए ना किसी तरह भी उन्हों छुडा कर ले आए जाहिए वापस अगर हम लोगों को पुलीस पकड़ कर ले गई न तो मैंने जो बोला उस टीवी चैनल वालों को ले करा ना मेरा बेटा कहा है कसम से मुझे नहीं पता हम कितनी बार बोल चुके हैं अपने आपको क्या समझता है जो भी कहानी बताएगा उस पर हम यकीन कर लेंगे इतना बेवकूफ समझ रखाया हमें सत्संग के नाम पर जो तु सबको बता कर ट्रिप पर गया वो प्लैन मुझे समझ में आ गया है अब ही मुझे बस इतना बताओ कि मेरा बेटा तुम लोगों से मिलने क्यों आया था उसका तेरे साथ क्या संबन था कैम के बाद मैंने उसे नहीं देखा मैम हेई इधर देख बस इतना ही सब कुछ कात्म हो गया अब जूट बोलने से कोई फाइदा नहीं होगा सच बोलने में ही तिरी भलाई है वरना सच कैसे बुलवाना है मुझे पता है सच कह रही हूं मैम मुझे नहीं पता है मेरा बेटा कहा है नहीं बताओगी तो खालो धीर दूंगी देखिए मैं भगवान की कसम कसम खाकर आपसे बिल्कुल सच कह रही हूं मुझे कुछ भी नहीं बताओगी तो अरे माल क्यास मेंड़ा अरे में जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए कहा है मेरा बेटा तुम्हें पता है जब तक बोलो की नहीं तब तक छोड़ूंगी नहीं मैं तसम खाकर कहती हूं मुझे कुछ नहीं पता मैं प्रानी करके उने जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए जोड़ दीजिए रुट़ दीजिए सब्सक्राइब सब्सक्राइब जोड़ दीजिए साहब मैं सच कह रहा हूँ, हमें कुछ नहीं पता है, अखिर समस्या क्या है आप लोग की, क्यों मार खाने पर तुले हुए हो, अगर कुछ पता है तो बता दो, ये लोग छोड़ेंगे नहीं तुम लोगों को, तुम इस लड़की को जानते हो, मुझे ये नहीं पता मैडम, देखो आलोग, तुम और वरुन एक साथ कैम्पें गए थे, ये हम जानते हैं, पिछले 24 दिनों से वरुन लापता है, पुलिस ढूंड रही है, वरुन के लापता होने और इस लड़की के बीच में कोई तो संब है, इसलिए तुम्हें जो कुछ भी पता है, बता दोगे तो ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा, मुझे कुछ नहीं पता है, सर, तुम्हें पता है, वरुन जिस दिन ना पता हुआ था, आखरी कॉल तुम्हारा ही था, उसके मबाईल पर, पहले जब तुम से पूछा कि कि वो कहा है तब तुमने कहा था, तुम नहीं जानते, जो जूट था, अगर तुमने वही जूट फिर से दोहराया तो, यूवल पे फॉर एट, आंटी कसम से बोल रहा, मुझे कुछ नहीं पता, मैंने उस दिन वहाँ बुलाया था, लेकिन वो कहा है, मुझे नहीं बताया है उसने, ठीक है, इस लड़की के बार में बता, मुझे नहीं पता अंटी, जाज बता, नई सुरेश, लास्ट कॉल इसी का था, यहीं एक एविदेंस है हमारे पास, यस मड़ाब, ये भी गुनेहगार है, इसके नापर केस रेजिस्टर करो, यस मड़ाब, ये चल रहे है, ये अधर सामेर, बतातामे उता, मैं बता नहीं, जा ये जा हुआा है, ये ये भी मेजना? ये को बूसे है इसमत मागा, क्या है आप बिसना? इसे नहीं दे सकता है इसके जरीए जरूरी काम करना है काम के बाद तुझे दे दूँगा मैं तू अब जा मेडम बाहर भीड जमा हो गई है उन्हें कैसे पता चला मालूम नहीं कैमरा वगरा लगा कर टीवी में लाइव दिखा रहे हैं पर वो प्रेस वाले हैं मेडम आपसे मिलना चाहते हैं मैं किसी से नहीं मिलना चाहती इस वक्त एक भी आदमी इस कंपाउंड में नहीं घुष्टन चाहिए एक्स्ट्रा फॉर्स बलानी है तो बलाओ जाओ जाओ किता हालात हाथों से फिसलते जा रहे हैं येस मैं समझ सकती हूं सब लोग बाहर जाओ परिमल सिर्फ तुम रुको वीडियो का मामला है मुझे पता है अभी कुछ भी चिपाने की जरुरत नहीं है बताओ मेरा बेटा कहां है अब हम कुछ भी नहीं चिपा रहे हैं अगर कुछ पता होगा तो बताएंगे ना परिमल इनके मुसस सा चुगल वाओ यह मैंटम है क्या रहे साब साब इनके टिपले साब है साब साब इनके ठीकले साब हैं.. कmeter,... सब एक काныगर sailing.. buradan अंपक है 못ः.. को दो देख है? से लघ को पा Soul!! को दो देख हषंगा ने.. को दो देख हटेह inspired right? अंपえ- What? को? इसा ने उता है.. कि ऊ एक.. ऩंपे.. सब.. सब मुसे.. . . . . . इसामा मैं रखतला acting, इसाम, इसाम वक्या मुझ़ dalा hopefully वक्या मुझा पाल साम, साम, साम इसाम इसामा मभी नों मुझेट आंग ऐसे सब्सक्ऱब होता करें हुँद कर दो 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 अगर और मारेंगे तो मर जाएंगे वह लोग अगर तुछ चाहती है कि ऐसा नहों तो सारी सच्चा ही बता दे मुझे फर्ण मैं चांद से मार दूगा उन्हें बोल सच बोल बोल कि अगर और अपलोगों को कुछ पता है तो फ्लीज बता दीजिए संबल poss पापा मिना कहा है मिना अंदर नहीं जब जाओ एक बार पर नहीं आता यह भाई आपके घर पर क्यों आये थे पापा के पांस लेकर चलो रोना बंद कर और सच बता नेरे गुस्से का और मत भरका चाहन से बाड़ दूगा तुझे नहीं पापा नहीं हम सारा सच बता देते हैं मैं जेल चल जाती हूँ इसके लिए हम लोग ने इतनी मार खाई किया सुनिये क्या वो इंसान नहीं जान पर है पता नहीं अपनी बच्ची मीना के साथ क्यों करेगा चुपनों तुममें से कोई जेल नहीं जाएगा ये मेरा वादा है और मैं अपना वादा निभाने के लिए कुछ भी करऊँगा अगर नहीं निभा पाया तो मर जबाँगा और अगर तुममें से कोई भी तूटा तो समझ लो कि तुम ने मुझे मार दिया मीना मारी बच्ची मीना उसने बहुत प्रेक्टिस किये है चुप चब बोल दे वरना तेरे बाप की गर्दन काड़ दूगा बोल पता नहीं आंकल मुझे पापा की पाशन है गीता गीता स्टॉप दिस क्रुएलिटी रुख दो ये कानून के खलाफ है ये गलत तरीका है और हमारा बेटा उसके बार म कितने जुल्म ढ़ाये तुमने कोई सुबूत मिला क्या शायद यही आद्वी गलत कह रहा हूं तुझे तुमने परिपर नो मैं बताती हो मुझे मारना मत मुझे मारना मत पापा एई मिना किदर मेरी बेटी को लेकर कहा जा रहे है अस लड़के को कहा दफनाया है तेरी बच्चे दिखाने वाली है मैं तेरा खेल खत्म हो गया पूरा परिवार जेल में सड़ेगा अगवान भी आ गया तो तुझे बचा नहीं पाएगा इसे गाड़ी में पिटा पिचे ब साहर है अजय और आ चलना क्यों रहे हो सब लोग मैं भाथ करता हूं न तो चिंदिं से संबाथ करता हूं से ये हमें अंदर जाकर देखं़ने भी नहीं दे रहे हैं देखियों साथ COME आपका बहुत भला होगा हमें अंदर जाने दीजिए वो मेरा दामाद है जो भी आप अंदर नहीं जा सकते गुनेगार से कोई नहीं मिल सकता यह ओडर है कौन है गुनेगार क्या गुना किया उनने मैं बताता हूं सर यह पुलिस की साजिश है सर वह अपना गुसा इंपर उत आपने वाला परिवार नहीं है बेटी मैंत कर के कमाने वाला परिवार है यह सब पुलिस वालों की अपनी दुश्मनीं है काwn है वह अधर खड़ा है ना एस के भगल में वह परिमल है वह एक बदमाश इन्सान है यह पूरे काऊं को पता है से भी निकाल कर मुखे का ही ठैने हैं अपको हांता है कि लिए हौग यहarla टाहिए हैंने टांदिर को अपको मुझे मारने वाले इसलिए मैंने सब्सक्राइब बता दिया पापा उसने मेरी लाड़ी बेटी को बहुत मरा पापा बहुत गुस्साइब नहीं बता दिया इसलिए अब नहीं बेटी शुक्ति नहीं है वह सही है सब कुछ ठीक हो जाया दो सबंदे करें अविखिशन पापा चाहिए हम अपस्तों इसब देखें के अपनी मीना को इस पुलीस माल परिमल ने कैसे बार जो खातीन ही कि उसके बाद मी मार रहे हम अब आपलोगे हमें नया दिल आएंजे असार मारो गय से भै आड़ जोड़ोगा है पुलिस ने तुम्हेरे साथ किया बतादो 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 क्या हुआ था सब बतादो डरू मत मिटी बतादो तरुनेवल की अदालत ने आज ये फैसला सुनाया इसमें इसके क्या गल्दी थी बच्चे को खोने का दर्द बहुत बड़ा होता है वो भले ही आईची है लेकिन वो एक मा भी तो है हम लोगों की वज़े से उसे बहुत तकलिफ हुई देखो रामी तुम इस तरह से सोच रही हो ये तुम्हारा बड़पन है लेकिन ऐसे सोच के देखो उस लड़के ने जो काम किया था उससे हमारी बेटी के जिन्दे के खराब हो जाती तो यही गीता प्रभाकर हमारे बारे में ऐसा सोचती क्या अपने बेटे को बचाने के बारे में सोचती सभी इंसान अंदर से खुदगर्ज होता है सब के लिए अपनी जिन्दगी मायने रखती है लेकिन जिन बच्चों को मैं सचाई का पार्ट पढ़ा कर बढ़ा कर रहा था उन्हीं को जूट बोलना सिखा दिया कि बस मेरे मन में यही बात घटक रही है अब हम आज के बाद यह साम नहीं सूचना है इं बातों को अपने मन से कैसे मिटाना है बस इसके बारे में सूचना है कि सुनिये अपने उस लड़के की लाश को कब बदला जब मैं गाड़ी ताला में धकेल लाँ था तब ही कहां कि मरकर जब मेरी लाश चलेगी तब वो सच भी मेरे साथ चल जाएगा वो कहां है जब तक तुम लोगों को पता निये तब तक तुम लोग सुरक्षी दो समझ में आया पापा पुलिस आई है क्या से मिलने आये हैं वापस फिर से लिए जाकर मारना चाहते हैं कोट से साफ ओडर है आपकी वर्दी उतर जाएगी साइंबू वाई यापको फिर से दिस्टाब कर रहे हैं अर्यासी कोई बात नहीं है मुझे परेशान नहीं कर रहे हैं आप लोग जाएगे शर्ट बदल कर रहता हूं ठीके ठीके चलो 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 अब ही जो तुम्हारे सामने खड़ी है वो कोई आईजी नहीं है एक साधारण औरत है अपने बच्चे के बारे में सोच सोच कर रोने वाली एक मा है डॉक्टरों ने कह दिया था कि इसे बच्चा नहीं होगा उसके बाद वरुन आया इसलिए हम लोगों ने उसे कुछ ज़्यादा ही प्यार दे दिया हमने उसे अच्छी परवरिश नहीं दी ये बात हमें अंदर से ही कचोट रही है जब हमने शांती से बैठ कर सोचा तो हमारी समझ में एक बात आई हमारे बेटे के साथ जो कुछ भी हुआ हो उसके जमेदार हमी है उसकी गलत परवरिश का ही ये नतीजा है ये बात जब से हमारी समझ में आई है तब ही से हम आपसे मिलना चाह रहे थे पर हाज मिल पाए जाने अंचाने में हमने आपके परिवार को बहुत तकलीफ दी है इसके लिए हम आपसे माफी चाहते है हम लोग ये गाउँ छोड़कर जा रहे है आमेरिका में इसके सिस्टर्स रहती है हमने वहाँ रहने का फैसला कर लिया है पर जाने से पहले हम एक बात चानना चाहते है ये जाने बिना हम इस गाउँ को छोड़कर नहीं जा पाएंगे हमारा वरुन कहां गया वो है भी या पता तो चले की जिन्दा है या उसका इंतजार करने के लिए कोई छोटी से उमीद बची है क्या अभी हाल ये है कि जब भी घर की कॉल बेल बचती है तो हम दोनों दर्वाजे पर भागते है जब कभी भी मोबाइल बचता है तो हमारा दिल धरकता है किसी लड़के की आवाज सुनते है तो उसकी आवाज लगती है उस वक्त जो मीद जगती है फिर उसके बाद जो निराशा होती है इन सारी स्थितियों से हमारी जिन्दगी नर्ग हो चुकी है बरदाश्ट नहीं हो रहा ऐसा लगता है पागल हो जाएगे इसलिए हम यहाँ से जा रहे हैं बोलो न बिन्दास्ट कह सकते हो हम लोग उसका इंतजार करें या ना ठीक है कोई बात नहीं तुमने हमारा यकीन नहीं किया यकीन ना करना भी सही है समझ सकता हूँ आज के बाद तुम्हें परेशान नहीं करेंगे माफ कर देना मैं सुरी सर एक मिनट एक मिनट सर आप बहुत बड़े इंसान हैं बहुत बड़े बहुत बड़ा दिल है आपका मैं ऐसा नहीं हो साब मैं बहुत छोटा इंसान हूँ मतलबी हूँ बहुत मतलबी साब मैं आपके जैसा नहीं हूँ मेरे लिए बीवी बच्चे परिवार पस यही मेरी दुनिया इससे बाहर क्या होता है साब यह मैं नहीं जानता हूँ और उससे ज़्यादा मैं सपने भी नहीं देखता हूँ मेरी उस छोटी सी दुनिया में एक अंजान अंजान महमान आ गया हमने तिनका तिनका करके जो छोटा सा घोंसला बनाया था उसने उसे बिखेरनी की कोशिश किया हमने उसके सामने हाथ पर जोड़ा बहुत गिलगडाय साब लेकिन वो समझने का डाम ही नहीं ले रहा था साब चोटी चोटी उम्र थी नुवान की जान बुचकर नहीं किया उसने उसने अपने आपको बचाने की पूरी कोशिश की लेकिन लेकिन फिर भी ये सब कुछ हो गया मैंने कितनी भर सोचा कितनी भर सोचा कि आपके पहर पकड़कर आपसे माफी मांग लो हजार बार सोचा लेकिन मैं अपने अंदर हिम्मत नहीं जुटा पाया छोटा इंसान हो न साहब मेरी सोच यह है कि मेरी बीवी बच्चों को तकलिफ नहीं होनी चाहिए उनकी हिफाज़त के लिए मैं क्या कर सकता हूँ बस मैं यही सोचने लगा यह पाप नाशम कुछ लोग पता नहीं कहां कहां से आते हैं यहां नहा कर अपने पाप को दोने के लिए मैं तो इसी गउंगा हूँ हर रोज नहा कर थोड़ा थोड़ा अपना पाप कम करनूँगा अप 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 बहू अप इस तब करना ना पाप इस अप बहुत रहा हूँ पर ईसा बुला रहें तुम्हें पुलिस वालों को बेवकूब बनाया इसका घमन्ड है क्या तुझे अस लड़के की बॉड़ी जब तक नहीं मिलेगी न तब तक घर का खाना खाले एक बात ध्याद में रख अगले तीन साल तक मैं यहीं रहने वाला हूँ एक नएक दिन सूंग के जरूर निकालूँगा सहब पुलिस वालों की मैं बहुत इज़द करता हूँ जनता के लिए पुलिस अभी उनकी रक्षक है अभी मुझे विश्वास है साब आप और यह पुलिस टेशन मेरा साथ देगा इस बात की मुझे उमीद है साब गलत मन समझेगा चलता हूँ आप आप अपने पुलिस टेशन के फ्लोरिंगे काम सोम वार से शुरू होने वाला है उसके खताम होते ही से कर दूगा है अपने प्लोरिंगे काम सोम वाला है अपने प्लोरिंगे काम सोम वाला है